Good evening friends, I welcome you all on the platform of Unacademy. Unacademy के मंच पे आप सबका हार्दिक स्वागत है। Unacademy के मंच पे मैं आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। I welcome you all on the platform of Unacademy. तो crack RPSC with India's largest learning platform Unacademy. मेरा एक छोटा सा परिचय, ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट मेरा नाम Naveen Sharma, एनआईटी इलाहाबाद से बीटेक करने के बाद 2013 में जॉब के साथ, जो मैंने एक लेक्चर भी बनाया था जॉब के साथ तैयारी कैसे करें, वहां मैंने बताया था। वहां पे ऑल इंडिया 6 रैंक आया गेट में, उसके बेसिस पे सेंट्रल गवर्नमेंट में एज ए परचेज ऑफिसर अपनी सेवाएं दी। सिविल सर्विसेज में 16 और 17 लगातार दो बार क्वालिफाई किया। उसका अनुभव ras की मेंस की राइटिंग स्किल में हमेशा मैं दूंगा आपको acf के बाद। और एक प्रोजेक्ट जो कि climate change and green house gases emissions पे बेस्ड है, टेरी के साथ एक छोटे से प्रोजेक्ट पे मैं आज भी काम कर रहा हूं। और टोटल टीचिंग एक्सपीरियंस RPSC का 5 साल का रहा है, इंक्लूडिंग ras। देखिए, हर क्लास में हम, हम आपको Unacademy के प्लस कोर्स के बारे में बताते हैं। वो इसलिए बताते हैं क्योंकि Unacademy का प्लस कोर्स आप जयपुर, जोधपुर, उदयपुर कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। जहां पर है राजस्थान के 33 जिले, 33 डिस्ट्रिक्ट, जहां पर है वहीं रहिए घर पे। कोई एक्सपेंसेस करने की आवश्यकता नहीं है, कोई रेंटल एक्सपेंसेस नहीं करना, कोई फूड का एक्सपेंसेस नहीं करना, जहां पर है वहीं रहिए, तैयारी करते रहिए। तो 2 साल 24 महीने का जो फाउंडेशन प्रोग्राम है RPSC के सारे EXAMS के लिए, उसमें फीस स्ट्रक्चर 8400, 8400 रुपए, 2 साल का फाउंडेशन प्रोग्राम। इसमें कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। उसमें भी मेरा कोड, मेरा कोड NAV10, code NAV10 use करेंगे, आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। आपकी 2 साल की फी हो जाएगी 7560, 7560 रुपए। मतलब 7560 रुपए में 2 साल तक आप RPSC के सारे EXAMS, RSMBB के सारे एग्जाम, सारी फैकल्टी, सारे वीडियो, सारे पीडीएफ, सब कुछ मिल जाएगा आपको। जहां पर है वहीं रहिए, कोई आवश्यकता नहीं है अब कोविड के समय अदर एक्सपेंसेस बियर करने की। तो ये हमारा आर्थिक दृष्टिकोण, आर्थिक पहलू, इकोनॉमिक एंगल से हमने ये फीस स्ट्रक्चर यहां पे रखा है। और इस फी को आप क्रेडिट कार्ड से ईएमआई के थ्रू भी पे कर सकते हैं। तो पर मंथ जो किस्त आएगी लगभग 350 के आसपास आएगी आपके RPSC कोर्स की।
इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में acf के लिए 10 की 10 यूनिट मैंने पहले कवर करा दी थी। Subscription लेने पे हम सबको एक्सेस कर सकते हैं, सबको देख सकते हैं। उसी तरह से कुछ मॉडल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई थी टेस्ट पेपर्स की इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में, कुछ जीके के पेपर्स की प्रैक्टिस भी करवाई है मैंने। ये सब आप एक्सेस कर सकते हैं Subscription लेने में, सबके वीडियो सबके पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। मेरा कोड NAV10, code NAV10 use करेंगे तो इस कोड का यूज करने के बाद आपको RPSC के साथ साथ UPSC, CSIR NET, UGC NET और एसएससी, कोई भी स्टेट Psc का आप लेंगे, यहां पे सब कोर्स में आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा इस कोड को यूज करने के बाद। तो साइंस एंड टेक में प्री और मेंस का RS प्री RS मेंस, साथ में acf/fro के लिए कुछ इंपॉर्टेंट सेगमेंट यूनिट्स मैंने कवर कराई थी from 14 November 2020। You can access all of them, ये सब प्लस पे आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स acf/fro का काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। आज से आपके पास 39 डेज, 39 डेज आर लेफ्ट, बहुत कम समय बचा है। समय का हमें सदुपयोग करना है बिल्कुल एकदम ईमानदारी से, ऑनेस्टली। तो focus on the syllabus and the exam, सबसे बड़ा मूल मंत्र, प्रिंसिपल चीज यही है कि आपका जो निशाना मछली के जैसे अर्जुन ने आंख पे लगाया था, या इस डायग्राम में देखना है उस पक्षी की आंख में, उसी तरह से आपको जो आपका लक्ष्य एग्जाम है सिर्फ वो ही दिखना चाहिए। कोई इररिलेवेंट व्हाट्सएप टॉक नहीं, कोई इररिलेवेंट फेसबुक पे सोशल नेटवर्किंग का यूज करना ही नहीं है टिल the time आपका एग्जाम नहीं हो जाता। याद रखिएगा ये मूल मंत्र उस समय जब गुरुकुल शिक्षा थी तब भी काम आता था, आज भी ये काम आता है। तो इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी के लिए स्पेशल एक और मेरा प्रोग्राम ट्वेल्थ जनवरी से एक और मेरा इन्वायरमेंट इकोलॉजी के acf को ध्यान में रखते हुए एक और मेरा प्रोग्राम आ रहा है, जिसमें कि रिमेनिंग 5 यूनिट जो बची है 6 टू 10 दोबारा रिवीजन के हिसाब से मैं वहां करवाऊंगा। यहां पे इंटेंसिव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराना मेरा एम रहेगा। ये बैच मेरा ट्वेल्थ ऑफ जनवरी से Unacademy के प्लस पे दिखेगा, कल या परसों में आपको ये दिखने लगेगा Unacademy के ऐप पे। और इसको आप लेंगे तो कोड NAV10, code NAV10 use करेंगे, आपको डिस्काउंट मिलेगा, प्लस आप Subscription ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का मेरा विषय है वो सभी EXAMS के लिए, आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप तैयारी कर रहे हो रेलवे की, RPSC, acf, FRO तो टारगेट रखा ही है मैंने, acf, FRO तो टारगेट रखा ही है, इसमें ras की, स्टेट Psc, MPPSC, state Psc का एग्जाम होने वाला है, उसके लिए भी बहुत यूजफुल। तो ये जो लेक्चर है it is useful for all competitive exam, सारे EXAMS के लिए बहुत क्रिटिकल, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है।
इसमें एसएससी में भी हेल्प करेगा आपको, रेलवे में भी हेल्प, जो भी EXAMS हैं उसमें। एक लेक्चर मैंने पहले बनाया था इससे पहले, जिसमें मैंने आपके कुछ इंपॉर्टेंट स्पोर्ट के सारा सेगमेंट 2020 का मैंने कंप्लीट कवर किया था। उसी लाइन पे यहां पर अवार्ड्स एंड ऑनर, तो वो लेक्चर भी जरूर देखिएगा। स्पोर्ट्स का कंप्लीट कवरेज 2020 का, यहां पे अवार्ड्स का कंप्लीट कवरेज 2020। तो नेशनल इंटरनेशनल जो हमारे स्पोर्ट्स के जो अवार्ड्स मिले हैं डिफरेंट कैटेगरीज में, डिफरेंट जो है हमारे उसमें आपकी फील्ड में, डिफरेंट एरियाज में, वो सब मैंने इस लेक्चर में कवर करने का मेरा पूरा प्रयास रहा है। तो देखिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट अवार्ड जो कि एग्जाम में पूछ सकता है, ये आपकी स्क्रीन पे आपके सामने, यूनाइटेड नेशन का global climate change award. United Nation का ग्लोबल क्लाइमेट चेंज अवार्ड किसको मिला? कई कैटेगरीज में मिला है, कई कैटेगरीज में मिला है, लेकिन हमारे एग्जाम के हिसाब से जो भारत का संस्थान जिसको अवार्ड मिला गया है वो आपको याद रखना है। देखिए ग्लोबल क्लाइमेट चेंज अवार्ड, ये ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन, अगेन बोल रहा हूं कई कैटेगरी से मिला है, जिस कैटेगरी की बात कर रहा हूं वो भारत के संस्थान, तो वो एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो global Himalayan expedition, global Himalayan expedition जिसको हम जीएचई, जिसको जीएचई भी बोला जा रहा है, ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन, इसने जो है यूनाइटेड नेशन का एक global global climate change award जीता है। क्यों जीता है? To fight against climate change, to fight against climate change. बहुत ही यूनिक कंसेप्ट इसने अडॉप्ट करा है, वो ही बात करूंगा आपसे मैं। इसको अवार्ड क्यों मिला, इसने ऐसा क्या काम करा जिसकी वजह से glo-, global climate change award इस संस्थान को, ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन को दिया गया। इसने ऐसा क्या काम किया, बहुत ही यूनिक इंटरेस्टिंग चीज है। तो ये हमारा ग्लोबल हेल्थ, ग्लोबल हिमालयन जो है इन, एक्सपीडिशन, ये वर्ल्ड का पहला ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है, वर्ल्ड का पहला ऐसा ऑर्गेनाइजेशन इंडिया बेस्ड जिसने कि टूरिज्म, टूरिज्म को और टेक्नोलॉजी को, टूरिज्म को और टेक्नोलॉजी को दोनों को यूज किया है और उन रिमोट कम्युनिटीज में उन लोगों तक जो कि हिमालयन माउंटेन्स में, हिंदू कुश रीजन में रहते हैं, लद्दाख में रहते हैं, कोल्ड डेजर्ट में रहते हैं, जहां पे डिफिकल्ट टेरेन है, डिफिकल्ट एनवायरमेंटल कंडीशन है, रिमोट कम्युनिटीज है, वहां पे इन्होंने सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी को इन कम्युनिटीज तक इन्होंने पहुंचाया है। तो ये award global climate change award दिया गया ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन को, भारत का संस्थान, ये ऑर्गेनाइजेशन यूनाइटेड नेशन का अवार्ड है।
अब देखिए इसने क्या काम करा है, ये global climate change award Hindu Kush region में, हिंदू कुश रीजन में जैसे कि लद्दाख हो गया, ये हिमालयन बेल्ट जो हमारा रीजन जम्मू कश्मीर का इस काफी बड़ा हिस्सा, वहां पे अप्रोक्सीमेटली 16 मिलियन, 16 मिलियन मतलब 1 करोड़ 60 लाख, 16 मिलियन का मतलब 1 करोड़ 60 लाख पीपल, 1 करोड़ 60 लाख जनसंख्या जो है बेसिकली उनको कोई एक्सेस नहीं है, उनको कोई एक्सेस नहीं है बेसिक एनर्जी का, बेसिक एनर्जी का उनको एक्सेस नहीं है। ऐसे लोग जम्मू कश्मीर में, हमारे भारत के राज्य में और हिंदू कुश रीजन में, कुछ हिमाचल प्रदेश का भी हिस्सा है, वहां पे रहते हैं जिनको 16 मिलियन पीपल को जिनको एक्सेस नहीं है बेसिक एनर्जी का, ज्योग्राफिकल तौर तरह से रिमोट कम्युनिटीज है, ऐसे लोगों को इसने सोलर एनर्जी को प्रोवाइड करने का मुहिम चलाया है, सोलर एनर्जी प्रोवाइड करी है। वो कैसे करी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट। तो ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन, इसने क्या करा, जो आप और हम में से लोग भी शामिल हो सकते हैं इसके अंदर, जो लोग across the globe, across the world, जिनको बेसिकली एडवेंचर का शौक है, जिनको ट्रैकिंग का शौक है, उन लोगों के लिए इसने इंपैक्ट एक्सपीडिशन, उन लोगों के लिए इसने इंपैक्ट एक्सपीडिशन नामक एक प्रोसेस स्टार्ट किया। इंपैक्ट एक्सपीडिशन नामक एक एडवेंचरस और ट्रैकिंग प्रोसेस स्टार्ट किया, जिसमें कि remote Himalayan villages, remote areas में जो लोग इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो उन रिमोट एरियाज में जाते हैं। इनमें एडवेंचर, उस हिमालयन माउंटेन जो माउंटेनियस एरिया है, जो टेरेन है, वहां पे इनके एडवेंचरस ट्रैकिंग होती है, ये ट्रैकिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। प्लस ये वहां पे जाके लोगों से उन कम्युनिटीज के बीच में रहते हैं, उनसे इनका संवाद भी होता है, उनकी जीवन शैली को सीखते हैं। तो ऐसे लोग जो कि एडवेंचर के शौकीन हैं, जो अब तक अपनी जेब से खर्चा कर, करके इन जगहों पर जाते थे एडवेंचर करने के लिए, वो लोग अब खर्चा करेंगे, पैसा खर्च होगा उन लोगों का, लेकिन वो खर्चा जाएगा इस संस्थान के पास, ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन ऑर्गेनाइजेशन के पास में। तो ये ऑर्गेनाइजेशन जो बेसिकली एक्सपीडिशन की, जो एक्सपीडिशन की जो फी, जो एक्सपीडिशन की फी रखी है इसने उन इंडिविजुअल से, उसका एक सिग्निफिकेंट पोर्शन, उस फीस का एक सिग्निफिकेंट पोर्शन ये यूज करेगा as a capital cost, as a capital cost उस फी का ये यूज करेगा एक सिग्निफिकेंट पोर्शन, जिसकी वजह से ये यहां पे सोलर के पैनल्स, सोलर के panels, hardware devices, transportation, installation, इन पैनल्स का, सोलर पैनल्स का इंस्टॉलेशन, साथ ही साथ ट्रेनिंग ऑफ विलेज कम्युनिटी, इनको कैसे यूज करना है, ट्रेनिंग ऑफ विलेज कम्युनिटी, ये सब ऑर्गेनाइज कराएगा। तो एक तरह से solar micro grid, solar micro grid को ये यहां पे इंस्टॉल करेगा। तो बेसिकली जो माइक्रो ग्रिड इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो माइक्रो ग्रिड इंफ्रा है, वो यहां पे ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन ये इसको ओन करेगा और बेसिकली इसके इंजीनियर जो ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन के इंजीनियर्स हैं, ये उस एक्सपीडिशन फी से, और वो लोग जो यहाँ पे वॉलंटरली आ रहे हैं वो लोग भी यहाँ पे सहयोग दे सकते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस में। तो बेसिकली ये टोटली जो है ऑपरेटेड है, ये सब लोग यहीं के हैं और लोकल कम्युनिटीज का भी पार्टिसिपेशन यहाँ पे इंश्योर किया गया है। तो GHE global health, global Himalayan expedition ने सोलर पैनल पर based electrification more than 131, more than 131, 131 village जो कि आपके इस हिंदू कुश रीजन में लाई करते हैं, वहां पे इसने काम अब तक कर दिया है। 131 विलेजेस में सोलर इलेक्ट्रिफिकेशन इसने काम कर दिया है। तो कितना अच्छा इनिशिएटिव है कि जो एडवेंचर पे लोग बाहर से भी बहुत देश से लोग आते थे, एडवेंचर पे, ट्रैकिंग पे, हिमालय माउंटेन्स पे पैसा खर्च करते थे और वो खुद का एंजॉयमेंट करते थे। अब ये वो लोग पैसा खर्च करेंगे, उनको पैसा खर्च तो अभी भी होगा उन लोगों का, लेकिन वो ये सारी व्यवस्था उनके रहने की, उनके रुकने की और जो एक्सपीडिशन ट्रैकिंग करेंगे वो सारी व्यवस्था जीएचई करेगा, लेकिन उस फीस का एक सिग्निफिकेंट पोर्शन वो बेसिकली खर्चा करेगा इस प्रोसेस पे, सोलर पैनल्स के, सोलर ग्रिड के इंस्टॉलेशन पे। इसीलिए ये यूनाइटेड नेशन का ग्लोबल क्लाइमेट चेंज अवार्ड ये दिया गया भारत के संस्थान जीएचई ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन को। याद रखिएगा, ये क्लाइमेट चेंज का अवार्ड पूछे तो एग्जाम में कंफ्यूज मत होना, ये इमेज और ये स्लाइड याद रखना, आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। बात करते हैं भारत के सबसे स्पोर्ट्स की फील्ड में, भारत के स्पोर्ट की फील्ड में जिसमें कि सवाल बनते हैं हर साल हर एग्जाम में, चाहे एसएससी हो, यहां की आपका कोई स्टेट Psc हो, राजस्थान Psc ras हो, उसके साथ साथ हमारा आने वाला acf/fro का एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो, पटवार की परीक्षा हो, वहां पे भी पूछ सकता है। तो नेशनल स्पोर्ट अवार्ड हमेशा से ही एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। National sport award 2020, national sport award 2020 का डिटेल में डिस्कशन करेंगे, देखेंगे कि किस किस को अवार्ड मिला है। तो देखिए यहां पे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, राजीव गांधी खेल रत्न award 2020, Arjun award, Arjun award, Dhyanchand award, Dhyanchand award, Dronacharya coaches के लिए द्रोणाचार्य अवार्ड, और लास्ट आपका राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। तो बेसिकली यहां पे टोटल पांच कैटेगरी, टोटल पांच कैटेगरी में ये नेशनल स्पोर्ट अवार्ड दिया जाता है। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो कि exceptional outstanding athletes, outstanding sport person को उनकी परफॉर्मेंस के लिए, Arjun award, Dhyanchand award, Dronacharya award और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, टोटल पांच अवार्ड दिए जाते हैं।
देखते हैं इस बार 2020 का जो अवार्ड दिया गया था ईयर के स्टार्टिंग में, उनतीस अगस्त, अवार्ड भी कब दिया था? स्पोर्ट डे के दिन। स्पोर्ट डे के दिन ये आपका अवार्ड दिया जाता है, जिसका नाम हर अखबार में, ऑलमोस्ट हर न्यूज़पेपर में ये नाम आया था। तो पहले बात करते हैं सबसे ज्यादा प्रेस्टीजियस, सबसे ज्यादा प्रतिष्ठित अवार्ड खेल खेलकूद का भारत के अंदर, राजीव गांधी, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, भारत का number one, number one sport award, Rajiv Gandhi Khel Ratna award 2020। किन स्पोर्ट की पांच हस्तियों को दिया गया? यहां पे स्पोर्ट की हमारे खेल कूद के भारत से पांच, पांच स्पोर्ट की हस्तियां जिन्होंने कि बहुत एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस किया डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ स्पोर्ट में, उनको ये अवार्ड दिया गया। तो आप देख सकते हैं यहां पे रोहित शर्मा, रोहित शर्मा आपके मरी, मरियप्पन, उसके अलावा हमारा ये, ये विनेश फोगाट और आपके मनिका बत्रा। मैं पांच नाम बताऊंगा आपको, यहां पे देखेंगे। रोहित शर्मा क्रिकेट में दिया गया, Mariyappan, Mariyappan para athlete, para athlete, इन्होंने मतलब कि कॉमनवेल्थ गेम्स में, इनमें से काफी लोगों ने कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड पदक जीता है, चाहे वो हमारी ये मनिका बत्रा हो, विनेश फोगाट हो, इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में बहुत एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस किया था 2018 में। रोहित शर्मा तो क्रिकेट की दुनिया में आप देख ही रहे हैं परफॉर्मेंस, लगातार परफॉर्मेंस उनका इंप्रूव होते आ रहा है। रोहित शर्मा क्रिकेट में मिला, मरियप्पन टी को मिला पैरा एथलीट, पैरा एथलीट याद रखिएगा, para athlete. Manika Batra table tennis, table tennis. Vinesh Phogat, Vinesh Phogat, Vinesh Phogat wrestling, Vinesh Phogat wrestling. Rani Rampal, Rani Rampal hockey, Rani Rampal hockey. अब इसमें एक सवाल तो ये बनता है, ये ऑप्शन देके पूछ लेगा कि which of the following players has been conferred, has been awarded Rajiv Gandhi Khel Ratna award. चार ऑप्शन देगा, उनमें से एक ऑप्शन जो है आपका वो सही होगा, बाकी तीन नहीं होंगे। या ऐसे ही पूछ सकता है which of the following has not been awarded Rajiv Gandhi Khel Ratna award, तो तीन नाम सही देगा, एक चौथा नाम देगा आपको इनकरेक्ट। तो दोनों तरह सवाल पूछ सकता है। एक सवाल ऐसा बनता है यहां पे कि आपको ये जो पर्टिकुलर खिलाड़ी है मरियप्पन टी, इनको अवार्ड मिला राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ये पूछेगा कि ये खिलाड़ी हमारे किस खेल से, मरियप्पन टी किस खेल से ताल्लुक रखते हैं, because this person is in news, ये पर्सन न्यूज में, स्पोर्ट की दुनिया में इन्होंने अच्छा मुकाम हासिल किया, ये न्यूज में है। तो एक सवाल ऐसा भी बनता है कि बेसिकली खिलाड़ी का नाम देकर पूछ लेता है ये किस खेल से ताल्लुक रखते हैं। तो आपको दोनों तरीके से, दोनों तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए, खास तौर पे इस तरह के हमारे सबसे इंपॉर्टेंट राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड तो आपको याद होना ही चाहिए टिप्स पे। तो रोहित शर्मा क्रिकेट के, Mariyappan T para athlete, Manika Batra table tennis, Vinesh Phogat wrestling और रानी रामपाल हॉकी। पांच नाम, ये पांच नाम कंठस्थ याद रखना, इस पे सवाल बनता है चाहे कोई भी एग्जाम हो। अब बात करते हैं अर्जुन अवार्ड, अर्जुन अवार्ड 2020, बात करते हैं अर्जुन अवार्ड 2020 की। अर्जुन अवार्ड जो है ये भी एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस, हालांकि जो हमारा सबसे बड़ा अवार्ड तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है, दूसरे नंबर पे आता है अर्जुन अवार्ड। ये भी अच्छा अवार्ड है और ये भी स्पोर्ट में आपकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस के बेस पे दिया जाता है। इसमें कई लोगों को सत्ताईस, सत्ताईस लोगों को 27 रेसिपिएंट थे अर्जुन अवार्ड के, 27 लोगों को इस अवार्ड से नवाजा गया था इस बार 2020 में। पहली बात। दूसरी बात, कुछ फेमस चेहरे आपको दिख रहे होंगे जो आमतौर पे मीडिया में आते रहते हैं, इनकी इमेजेस इनके बारे में डिस्क्रिप्शन आते रहता है। तो पहले हमारे हैं यहाँ पे ईशांत शर्मा क्रिकेटर, आप सब परिचित हैं, ईशांत शर्मा क्रिकेटर हम सब परिचित हैं। दूसरा Dutee Chand athlete, Dutee Chand athlete, racing में इन्होंने बहुत नाम कमाया दूती चंद ने। तो ये दो हमारे ईशांत शर्मा, दूती चंद, इनको तो मिला ही है, उनके साथ साथ टोटल 27 लोगों को यहाँ पे इस अवार्ड से नवाजा गया है अर्जुन अवार्ड। अब अर्जुन अवार्ड में देखेंगे यहाँ पे मैंने टोटल सबके नाम यहाँ पे लिख दिए हैं। एक बार इस स्लाइड से गो थ्रू हो जाना, एक बार इस स्लाइड से गो थ्रू हो जाना, एटलीस्ट नाम सबके देख लेना, क्योंकि आपको सवाल ऐसे पूछेगा कि ये खिलाड़ी किस खेल से ताल्लुक रखते हैं, उसी खिलाड़ी का पूछता है जिसने कि कोई प्रेस्टिजियस अवार्ड जीता हो। तो यहां पे देखिए मैंने कुछ सारे नाम ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ जगहों पे जहां मुझे लगा कि थोड़ा इंपॉर्टेंस ज्यादा है वहां मैंने अंडरलाइन कर दिया है। जैसे कि अतानु दास आर्चरी में, अतानु दास आर्चरी में ऐसे पूछेगा अतानु दास किस खेल से ताल्लुक रखते हैं, आर्चरी। उसके बाद विशेष भृगुवंशी, विशेष भृगुवंशी बास्केटबॉल से, बास्केटबॉल से विशेष भृगुवंशी। लोवलीना बोरगोहेन, लोवलीना, लोवलीना बोरगोहेन ये बॉक्सिंग से ताल्लुक रखती हैं। दीप्ति शर्मा, ईशांत शर्मा क्रिकेट से, दीप्ति शर्मा भी क्रिकेट से, यहां पे इनका भी दबदबा रहा। उसके अलावा यहां पे देखेंगे कुछ और नाम, दीपिका हॉकी से, और हमारे टेबल टेनिस से यहां पे मधुरिका सुहास पटकर, मधुरिका सुहास पटकर टेबल टेनिस से, सौरभ चौधरी शूटिंग, सौरभ चौधरी शूटिंग से, संदीप पैरा एथलीट, इनको भी अर्जुन अवार्ड मिला। तो टोटल 27 नाम है। कुछ नाम जो इंपॉर्टेंट है जिनका थोड़ा ज्यादा रहा वो मैंने हाईलाइट कर दिया। एग्जाम में किसी का भी पूछ सकता है, एक नाम देके पूछ लेगा ये किस खेल से ताल्लुक रखते हैं, क्योंकि ये इंडिया के प्रेस्टिजियस अवार्ड है। तो आपको एटलीस्ट ये पता होना चाहिए कि भारत में जो स्पोर्ट के क्षेत्र में कौन लोग अपना नाम कमा रहे हैं।
इसी कड़ी में, इसी कड़ी में खिलाड़ियों के साथ साथ स्पोर्ट पर्सन्स के साथ साथ इंस्टीट्यूशंस, ऑर्गेनाइजेशन, संस्थानों को भी अवार्ड मिलता है इस हमारे नेशनल अवार्ड में। तो नेशनल अवार्ड जो हमारा 2020 होता है अनाउंस, उसमें अर्जुन अवार्ड, आपका राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ध्यानचंद अवार्ड, ये तो मिलते ही हैं, पर साथ साथ आप देखेंगे राष्ट्रीय खेल, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, ये भी अवार्ड कन्फर्ड करा जाता है under the category of national award. तो मैंने आपको यहां पे चार नाम लिखे हैं, चार नाम लिखे हैं, चार कैटेगरीज में ये अवार्ड दिया जाता है हर साल, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए, स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए, प्रोपागेट करने के लिए कुछ संस्थान जो कदम उठाते हैं उनको उनके कामों के लिए इस अवार्ड से नवाजा जाता है। तो देखिए पहला आपका identification and nurturing of budding and young talent, young talent को नर्चर करना, यंग टैलेंट को आइडेंटिफाई करना, उसके लिए यहां पे लक्ष्य इंस्टीट्यूट और army sport training institute, Lakshya institute, army sport institute, इन दोनों को अवार्ड मिला identification and nurturing of budding of and young talent. Second category हमारी encouragement to sport through corporate social responsibility, CSR, corporate social responsibility CSR. तो जो हमारे तमाम संस्थान है अपने प्रॉफिट का कुछ परसेंटेज सीएसआर एक्टिविटीज में खर्च करते हैं, तो इन संस्थानों ने ओएनजीसी, ऑयल की बहुत बड़ी company, Maharatna company ONGC, oil and natural gas corporation, oil and natural gas corporation ने अपने सीएसआर का कुछ परसेंटेज यहां पे इन्वेस्ट करा था एनकरेज करने के लिए स्पोर्ट को थ्रू कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी, इसलिए ओएनजीसी को भी राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2020 मिला। Third, employment of sport person and sport welfare measures, sport persons के एम्प्लॉयमेंट के विंडो खोल देना और उनके लिए पर्याप्त मात्रा में वेलफेयर मेजर्स उठाना, वेलफेयर मेजर्स उठाना और उनके लिए विंडो खोल देना एम्प्लॉयमेंट के लिए, उसके लिए जो अवार्ड मिला वो जाता है air force sport control board को, air force sport control board को ये जाता है इस कैटेगरी के लिए employment of sport person and sport welfare measures के प्रमोशन के लिए अवार्ड। फोर्थ कैटेगरी हमारी sports for development, sports for development fourth category, इसके लिए अवार्ड मिला international institute of sport management IISM, international institute of sport management IISM को इस अवार्ड से नवाजा गया। तो चार कैटेगरीज राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार किसको मिला संस्थान को, ये आपको पता होना चाहिए। This is important from examination point of view.
देखिए अब अब देखिए आपका नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज देखिए पीडीएफ, जहां तक पीडीएफ की बात है, पीडीएफ के लिए मैं ये लोग पूछते हैं, पीडीएफ के लिए थोड़ा समय दीजिए, थोड़ा समय दीजिए। इन सब लेक्चर्स का एक मैंने लेक्चर करंट अफेयर का और लिया था इससे पहले, और ये लेक्चर इसका पीडीएफ पीपीटी फॉर्म को पीडीएफ में कन्वर्ट करके let's crack Rajasthan exam, let's crack Rajasthan exam जो कि Unacademy का टेलीग्राम चैनल है उस पर मैं अपलोड कर दूंगा। एक दो दिन का समय दीजिए, इनका पीपीटी को पीडीएफ में कन्वर्ट करके I will definitely share for the benefit of all of you. अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड हमारा नेशनल अवार्ड को बात करी हमने, आगे देखते हैं नोबेल प्राइज। नोबेल प्राइज के अवार्ड, नोबेल प्राइज के अवार्ड भी एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। नोबेल प्राइज के अवार्ड भी एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। यहां पे मेडिसिन में, मेडिसिन में फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी और मेडिसिन में तीन महान हस्तियों को नोबेल प्राइज अवार्ड जो है नवाजा गया। वो कौन कौन हस्ती हस्ती हैं और उन्होंने क्या काम करा, ये नाम ध्यान रखिए। साथ में ये भी देखिए कि नोबेल प्राइज उनको क्यों मिला है, नोबेल प्राइज उनको क्यों मिला है। तो आपको दो बातें याद रखनी, नोबेल प्राइज से क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है, दो बातें याद रखनी, एक तो नाम कि किन जो हमारे ये महान हस्तियां हैं, पर्सनैलिटी, इनको अवार्ड किसको मिला, नोबेल प्राइज किस क्षेत्र में मिला। दूसरा उसने ऐसा क्या काम किया था जिसकी वजह से उसको नोबेल प्राइज अवार्ड से नवाजा गया। तो तीन नाम आते हैं, Harvey J Alter, Harvey J Alter, Michael Houghton, Michael Houghton, Charles M Rice, Charles M Rice, इन तीनों को, Harvey J Alter, Michael Houghton, Charles M Rice, इन तीनों को बेसिकली आपका नोबेल प्राइज मिला मेडिसिन के क्षेत्र में, मेडिसिन फील्ड में, फिजियोलॉजी में इनको नोबेल प्राइज से नवाजा गया। तो बेसिकली नोबेल प्राइज मिला है, इनको नोबेल प्राइज क्यों मिला है, एक तो नाम याद रखिए, Harvey J Alter, Michael Houghton, Charles M Rice. और दूसरा जो सवाल बनता है कि इनको नोबेल प्राइज मेडिसिन में आखिर में क्यों मिला, वो कारण है बेसिकली इन्होंने, इन तीनों साइंटिस्टों ने आपका blood borne, blood borne hepatitis, hepatitis A, hepatitis B, इसके बारे में लोगों को पता था, लेकिन हेपेटाइटिस सी, जो हेपेटाइटिस सी वायरस है उसके बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं थी। इन्होंने हेपेटाइटिस सी वायरस के क्षेत्र में काम किया।
जो ब्लड बॉर्न डिजीज है उसकी वजह से कई ग्लोबल हेल्थ प्रॉब्लम होती है, और लीवर का कैंसर, लीवर का कैंसर भी हेपेटाइटिस सी की वजह से, वायरस की वजह से हो सकता है। तो इन्होंने डिस्कवरी की थी, इन्होंने डिस्कवरी की थी इस वायरस की, इन्होंने इस वायरस को आइडेंटिफाई किया था, हेपेटाइटिस सी वायरस को उन्होंने आइडेंटिफाई किया था, इसलिए इनको इस अवार्ड से नवाजा गया। और उसके बाद इन्होंने उपचार के तरीके, कैसे ट्रीटमेंट किया जाए हेपेटाइटिस सी वायरस का, उसके बारे में बात करी। तो दो चीजें, एक तो हेपेटाइटिस सी वायरस की डिस्कवरी, दूसरा उसका कैसे ट्रीटमेंट हो। जो इन्होंने जब काम करा उस समय तक वो अननोन था हेपेटाइटिस सी वायरस। ए और बी के बारे में लोगों को पता था, सी के बारे में नहीं पता था। इन्होंने उसको डिस्कवर्ड करा वायरस को और साथ में ये बताया कि ट्रीटमेंट कैसे हो सकता है। अब यहां पे लोग पूछते हैं, कैंडिडेट्स पूछते हैं कि सर इतने नाम आते हैं, याद कैसे रखें, कैसे याद रखें, कैसे रखें पढ़ा हुआ याद। ये बहुत बड़ा सवाल होता है। पढ़ा हुआ चीज, ये इतनी स्पोर्ट के नाम है, इतने हमारे ये मेडिसिन फील्ड के नाम है, आपके नोबल में फिजिक्स में भी आएगा, केमिस्ट्री में भी आएगा, नाम कैसे याद रखें, एग्जाम में भूल जाते हैं और उसकी वजह से कई बार गलत ऑप्शन पर टिक हो जाता है। तो याद करने के लिए कोई स्ट्रेटजी बनाइए, आप एटलीस्ट कुछ एक तरीका बनाइए। आप ये कर सकते हैं कि जो ये नाम लिखे हैं उन पर बेस्ड कोई छोटा नाम बना लीजिए। जैसे कि मैंने आपको एक उदाहरण एग्जांपल यहां पे दिया है। देखिए राम, राम शब्द हमारे हिंदू गॉड हम सब जानते हैं, और इसको रैम, कंप्यूटर के जो लोग शौकीन हैं, रैम, रैम ऑन रोम, तो आपको राम याद है या रैम याद है, दोनों तरीके से आपको ये याद हो जाएगा। तो पहला राम या रैम में R stand for, R stand for Charles M Rice, तो राइस जो है वो यहां पे R. A stands for Alter, A stands for Alter, and last M, M stands for Michael, M stand for Michael. तो अगर आपको नोबेल प्राइज मेडिसिन में पूछा जाए तो नाम राम नाम याद होना चाहिए, R for Rice, A for Alter, M for Michael. तो इस तरह से आप भी अपने हिसाब से, ये मुझे कन्वीनियंट लगा मैंने बना दिया, आप भी अपने हिसाब से कोई सहूलत बनती है तो कोई शॉर्ट में उसका एक्रोनिम बना लीजिए जिससे आपको एग्जाम में याद रहे, भूले नहीं, क्योंकि ये टेंडेंसी कैंडिडेट्स में रहती है कि भूल जाते हैं, इस इन तरह के नामों को लोग भूल जाते हैं, क्योंकि कई नामों से हमें पढ़ाई के दौरान गुजरना पड़ता है करंट अफेयर में। तो मेरा ये सुझाव है आपसे कि याद करने के लिए इस तरह के कुछ छोटे नाम आप बना लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल, राइस खाने गए और फिर असर अटैक हुआ और हाउटन जो उन्होंने बनाया करने गए, बिल्कुल सही जो उन्होंने बताया यहां पे।
धर्मा जी ने ये सही, कुछ भी कर सकते हो। देखो ये इन्होंने बनाया, मैं इनका मैसेज पढ़ रहा हूं, सही है। ऐसे आप लोग भी जो इन्होंने बनाया अच्छी बात है, ऐसे बना पा रहे हैं। आप लोग भी अपनी सहूलियत से, अपनी कन्वीनियंस से, मैंने तो राम बना दिया, R for rice, A for altar, M for Michael, आप भी बना सकते हैं। तो राम नाम याद है तो आपको नोबेल प्राइज मेडिसिन का याद है। और देखिए फिजिक्स की बात करते हैं। फिजिक्स में, फिजिक्स में जो इस साल नोबेल प्राइज मिला था 2020 के अंदर, ये ब्लैक होल, ब्लैक होल बड़ी अनसुलझी पहेली थी। ब्लैक होल अब तक की अनसुलझी पहेली थी। इतनी स्ट्रांग ग्रेविटेशनल फोर्स होती कि लाइट भी पास नहीं कर पाती। तो इन तीन वैज्ञानिकों ने, इन तीन वैज्ञानिकों ने फिजिक्स के क्षेत्र में जो काम कर रहे थे, इन्होंने यहां पे ब्लैक होल के बारे में एक करेक्ट पिक्चर को पेश किया। इनसे पहले ब्लैक होल को लोग नहीं जानते थे, तो इनकी जो डिस्कवरी थी वो ब्लैक होल के एरिया में है। तो उसमें तीन नाम है। पहला नाम तो आपका रोजर पेनरोज, पेन नाम आ रहा है पेनरोज। दूसरा रेनहार्ड गैंजल, रेनहार्ड गैंजल ये फीमेल है, और एंड्रिया गेस, एंड्रिया गेस। ये बेसिकली तीन हमारे जो लोग हैं, तीन पर्सनैलिटी, इनको इस अवार्ड से नवाजा गया। तो Roger Penrose, Reinhard Genzel, Andrea Ghez, तीनों ने फिजिक्स के क्षेत्र में काम करा है। क्या काम करा है? जो हमारे यहां पे देखेंगे black hole, black hole formation के लिए ब्लैक होल जो है जनरल थ्योरी ऑफ आइंस्टाइन की जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में जो चीज डिराइव करके आती है, जनरल थ्योरी ऑफ जो रिलेटिविटी थी उस, उसके प्रिडिक्शन, उसके प्रिडिक्शन के बेसिस पे इन्होंने जो पेनरोज हैं, पेनरोज ने बेसिकली ये बताया कि आपका ब्लैक होल एग्जिस्ट करते हैं, ब्लैक होल को डिस्कवर किया। और जो गेंजल एंड गेज हैं, गेंजल एंड गेज, इन्होंने डिस्कवरी किया सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट का। इन्होंने ये बताया गेंजल और गेज ने कि हमारी बड़ी जो गैलेक्सी है, हमारी गैलेक्सी के बीच में या एक पॉइंट पे, वहां पे आपका सेंटर पे super massive, super massive compact, super massive compact object placed है। गेंजिल और गेज ने बताया हमारी गैलेक्सी के जो गैलेक्सी है उसके सेंटर में सुपर मैसिव ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है। तो ये दो लोगों, तीन लोगों ने काम करा है ब्लैक होल के क्षेत्र में, इनको फिजिक्स का नोबेल दिया गया 2020 में। तो पेनरोज, गेंजल, एंड्रिया गेज, तीन नाम याद रखेंगे, फिजिक्स का नोबेल कभी नहीं भूलेंगे। और ब्लैक होल भी याद रखना।
और देखिए, और आप देखिए यहाँ पे मैंने और आपके सामने यहाँ पे नाम रखे, इसमें भी तरीका बताया कैसे याद रख सकते हैं। ये है हमारा केमिस्ट्री का, ये है आपका केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज, केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज 2020 का, केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज 2020 का। दो नाम निकल के आना है यहाँ पे, इमानुअल चारपेंटियर, इमानुअल चारपेंटियर और Jennifer A Doudna, Jennifer A Doudna. तो Emmanuelle Charpentier, Jennifer A Doudna, दो लोगों को केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज दिया गया। क्यों दिया गया अवार्ड इन्होंने? बेसिकली इन्होंने बहुत ही फेमस टेक्नोलॉजी जीनोम एडिट करने की, जीनोम एडिट करने की बहुत ही फेमस टेक्नोलॉजी जिसको हम C R I S P R Cas nine genome, ये बायोलॉजी में पूछेगा, बायोलॉजी में भी है ये चीज, साइंस में हमारे करंट अफेयर में आता है C R I S P R Cas nine enzyme, ये जीनोम को, जीन्स को एडिट करने की टेक्नोलॉजी बहुत बार यूपीएससी प्री में दो बार क्वेश्चन पूछ चुका है इस पे, C R I S P R Cas nine पे। ये जीनोम एडिटिंग टेक्नोलॉजी, जीन्स को एडिट करने की टेक्नोलॉजी, इस पे इन्होंने काम किया दोनों ने। और बेसिकली जो जेनेटिक सीजर्स, एंजाइम्स जो हैं वो जीन्स के जेनेटिक सीजर्स का इन्होंने बारे में बताया। तो दो नाम केमिस्ट्री में मिला नोबेल प्राइज। अब याद कैसे रखेंगे, कैसे याद रखेंगे उसको, इतना याद रखना, कारपेंटर को ढूंढना। मैं आपको बता रहा हूं, आप भी अपने हिसाब से फ्री हैं, कुछ भी बना सकते हैं। कारपेंटर जो काम करते हैं, कारपेंटर को ढूंढना, तो कारपेंटर बेसिकली यहां पे इमानुएल चारपेंटियर और जेनिफर ए ढूंढना, इसका देखिए ढूंढना है तो इसको हिंदी में ढूंढना से आप कोरिलेट करने के लिए बना सकते हैं, तो कारपेंटर को ढूंढना। ऐसे कुछ भी अपने हिसाब से बनाइए जो आपको कन्वीनियंट लगता हो। याद करना बहुत जरूरी है, पढ़ा हुआ याद नहीं होता। कई लोगों ने मुझसे पूछा था, सर पढ़ा हुआ पढ़ लेते हैं करंट का डेटा, याद नहीं रहता, एक दिन याद रहता है, दो दिन रहता है, तीसरे दिन भूल जाते हैं। तो उसका समाधान क्या है? समाधान ये है कि आप इस तरह से शॉर्ट में अपनी कन्वीनियंस से कुछ बना लीजिए। तो केमिस्ट्री का Nobel prize Emmanuelle Charpentier, Jennifer A Doudna को, जिन्होंने काम किया आपका C R I S P R Cas nine technology, जो कि जीनोम एडिटिंग, जीन्स को एडिटिंग करने की इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है। और देखिए ये नोबेल प्राइज कई क्षेत्र में, कई कैटेगरीज में दिया जाता है। तो नोबेल प्राइज मिला आपका लिटरेचर में, लिटरेचर के क्षेत्र में। लिटरेचर में किसको मिला 2020 का? लिटरेचर मिलता है लुइस ग्लक को, लुइस ग्लक को मिलता है लिटरेचर में नोबेल प्राइज। लिटरेचर में मिलता है लुइस ग्लक को आपका यहां पे अवार्ड। ये अमेरिकन, अमेरिकन पोइट है, अमेरिकन पोइट है लुइस ग्लक। तो लुइस ग्लक का नाम याद रखिएगा, अमेरिकन पोइट जिनको लिटरेचर में, लिटरेचर में लुइस ग्लक को अवार्ड मिला, अमेरिकन पोइट है, ये भी याद रखिएगा।
और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम के हिसाब से इसको मैं हाईली इंपॉर्टेंट बोलता हूं, एग्जाम के हिसाब से इसको मैं हाईली इंपॉर्टेंट बोलता हूं क्योंकि इससे संबंधित सवाल आपके किसी भी एग्जाम में पूछ सकता है। विश्व खाद्य संस्थान संगठन, विश्व खाद्य संगठन, ये programme world food programme, W F P, world food programme, United Nation का ये बेसिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका संस्थान। इसको बेसिकली 2020 का नोबल पीस प्राइज। अब देखिए संस्थान तो फूड का है, लेकिन अवार्ड किसका मिल रहा है? पीस का। तो कंफ्यूजन होता है, जब तक नहीं पढ़ेगा, नहीं पढ़ेंगे मास्टरगिरी से, तुक्केबाजी से, गैस वर्क से सवाल गलत होते हैं। तो जिसने पढ़ा है कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने आपका हंगर के क्षेत्र में काम किया, लेकिन अवार्ड मिला नोबल का peace prize, peace prize for their efforts to combat hunger, hunger के अगेंस्ट, हंगर के अगेंस्ट जो उन्होंने डिफरेंट जो है अप्रोच अडॉप्ट की, हंगर को बीट करने के लिए, हंगर को कॉम्बैट करने के लिए जो रास्ते उन्होंने अपनाए, उसके लिए उनको अवार्ड दिया गया। तो ये वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है, ये food assistance branch United Nation की, संयुक्त राष्ट्र की यूनाइटेड नेशन की फूड असिस्टेंस ब्रांच है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। और ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हंगर को एड्रेस करती है और फूड सिक्योरिटी को प्रमोट करती है। हंगर को एड्रेस करती है, फूड सिक्योरिटी को प्रमोट करती है ये संस्थान वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, जो कि यूनाइटेड नेशन की इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। तो डब्ल्यू एफ पी इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? अब जब बात चली है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की, जिसको नोबेल पीस प्राइज मिला, तो इसका थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं कि संस्थान कहां पे है और क्या करती है। इसका हेडक्वार्टर है आपका रोम, इटली में। हेडक्वार्टर कहाँ है? इटली में, रोम में। अधिकतर वॉशिंगटन में होता है यूनाइटेड नेशन के, लेकिन इस संस्थान का हेडक्वार्टर कहाँ है? Italy, Rome. Governed by an executive board, एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड गवर्न करता है इसको, जिसमें कि छत्तीस, थर्टी सिक्स मेंबर स्टेट है। एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड गवर्न करता है इस संस्थान को, जिसमें कि 36 मेंबर स्टेट्स हैं। It is headed by an executive director who is appointed jointly by the United Nation Secretary General. तो यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी जनरल है वो बेसिकली इस संस्थान के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को अपॉइंट करते हैं। ये तो एक बात। और जो ईडी होता है इसका एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, वो अपॉइंटमेंट होता है उसका पांच साल के लिए, पांच साल, पांच साल के लिए उसका अपॉइंटमेंट किया जाता है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का। अब देखिए इसने काम क्या किया, ऐसा क्या काम करा, इसको पीस का अवार्ड मिला, नोबेल प्राइज। तो इसने 2019 का आंकड़ा, 2019 का डेटा देखिए, 2019 में ninety seven, ninety seven million people, ninety seven million people, नौ करोड़ सत्तर लाख, नौ करोड़ सत्तर लाख लार्जेस्ट नंबर, इतना बड़ा नंबर है 88 कंट्री में, 88 कंट्री में 97 पीपल जो है, 97 मिलियन पीपल्स हैं, इसको इसने डिलीवर्ड किया 4.4 million tons, 4.4 million tons food, 4.4 million tons food deliver किया। परचेज किया डॉलर 1.7 बिलियन वर्थ का फूड फ्रॉम 91 कंट्रीज। तो इसने कंट्री से फूड परचेज करा और जो फंड इसके पास रहता है, जो कंट्रीज मेंबर स्टेट इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं, उससे इसने यहां पे 88 कंट्रीज में 97 मिलियन पीपल को फूड जो है बेसिकली आपका प्रोवाइड कराया हंगर को बीट करने के लिए। तो बेसिकली याद रखिएगा, जब हंगर की समस्या बहुत ज्यादा विकराल हो जाती है तो किसी भी देश में पीस नहीं हो सकता। ये चीजें आपस में इंटरकनेक्टेड है। हंगर, उसकी वजह से पॉवर्टी, और पॉवर्टी जहां पे होगी बहुत बड़ी दिक्कत है, वहां पे आपका पीस रह ही नहीं सकता है, वहां पे वॉयलेंस क्राइम भी नोटिस होता है। तो हालांकि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम काम तो करता है फूड के एरिया में, पर अवार्ड मिला Nobel peace prize for the year 2020। इसका हेडक्वार्टर रोम इटली में। ये बेसिक फैक्ट्स भी आप याद रखिएगा। कुछ कमेंट्स ले लेते हैं। बिल्कुल सही, रोम इटली। बताइए अनिल चौहान जी, अनिल चौहान जी, अनिल चौहान जी कोई दिक्कत नहीं है। अनिल चौहान जी कोई सवाल है पूछ सकते हैं आप। पीडीएफ, पीडीएफ देखिए धर्म जी, पीडीएफ इसका पूरा पीडीएफ मैंने सभी लोगों को पीडीएफ की बात कर रहे हैं, क्लास में व्यस्तता के चलते कई चीजों में इन्वॉल्व रहते हैं, उतना टाइम नहीं मिल पाता, फिर भी आप लोगों के लिए इस पीपीटी का और इससे पहले भी जो पीपीटी बनाया उसका पीडीएफ मैं खुद पर्सनली कन्वर्ट करके lets crack rajasthan exam जो Unacademy का टेलीग्राम चैनल है वहां पे पीडीएफ अपलोड कर दूंगा। तो पीडीएफ की चिंता मत कीजिएगा, थोड़ा समय दीजिए एक दो दिन का, इस पूरे पीपीटी का पीडीएफ में कन्वर्ट करके आपको अपलोड कर दिया जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब नोबेल पीस प्राइज इकोनॉमिक्स का, इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स में किसको मिला 2020 का Nobel peace prize, Nobel prize, Nobel prize 2020 का इकोनॉमिक्स में किसको मिला? तो यहां पे दो नाम निकल के आते हैं, एक तो आपके पॉल मिलग्रोम, पॉल मिलग्रोम, दूसरा Robert Wilson, Robert Wilson, Paul Milgrom, इन दोनों को अवार्ड दिया गया इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल अवार्ड, नोबेल प्राइज। क्यों मिला? इन्होंने ऑक्शनिंग की थ्योरी, जो ऑक्शनिंग की थ्योरी है उसको बताया था सरलता से।
सरलता से उसके इंप्रूवमेंट के लिए ऑक्शनिंग प्रोसेस, ऑक्शनिंग बहुत बड़ा अर्थव्यवस्था में एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है, ऑक्शनिंग प्रोसेस होता है जो हमारा ऑक्शन की वस्तुएं की जाती हैं, जो थ्योरी दी उन्होंने, उस थ्योरी में इन्होंने इंप्रूवमेंट सजेस्ट किया और ये बताया कि कैसे ऑक्शनिंग प्रोसेस को बेटर बनाया जा सकता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। इसीलिए इन दोनों को, पॉल मिलग्रूम को, रॉबर्ट विल्सन को इकोनॉमिक्स के फील्ड में इस अवार्ड से नवाजा गया। तो यहां पर इनका नाम भी नोट कर लीजिए, पॉल मिलग्रूम, रॉबर्ट विल्सन। अब बना लीजिए, देखिए पॉल मिलग्रूम, रॉबर्ट विल्सन, जैसा सही लगता है अपनी कन्वीनियंस से, जैसा कि मैंने आपको ट्रिक बताई पहले, वैसे यहां पर भी अप्लाई करके अपनी कन्वीनियंस से कुछ याद करने के लिए बना लीजिए। दो नाम याद आपको रहने चाहिए एग्जाम होने तक। अब देखिए ये जो नोबेल अवार्ड्स होते हैं, ये तो ठीक है न्यूज़पेपर्स में, मैगजीन में, करंट अफेयर में लगातार ऐसा कवरेज रहता है, लेकिन कुछ अवार्ड ऐसे रहते हैं जो अखबारों में शुरू शुरू में तो आते हैं, लेकिन उसके बाद में उसका उतना ज्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं मिलता। उन अवार्ड को भी आपको एक बार देखना चाहिए, जैसे कि right livelihood award, right livelihood award. अब ये अवार्ड इतना इंपॉर्टेंट है, इसको ऑल्टरनेटिव, इसको ऑल्टरनेटिव नोबेल प्राइज भी कहा जाता है। राइट लाइवलीहुड अवार्ड को ऑल्टरनेटिव नोबेल प्राइज भी कहा जाता है। और ये याद रखिएगा, इसमें जो ग्रेटा थनबर्ग, जो यूनाइटेड नेशन में जिन्होंने क्लाइमेट चेंज में बहुत काम किया, क्लाइमेट चेंज में ग्रेटा थनबर्ग स्वीडन की रहने वाली, उनको भी ऑल्टरनेटिव नोबेल प्राइज मिल चुका है। तो 2020 का राइट लाइवलीहुड अवार्ड इन चार हस्तियों को, चार पर्सनैलिटीज को दिया गया। देख सकते हैं यहां पे ईरानियन, ईरान के ह्यूमन राइट लॉयर, ईरान के human right lawyer Nasrin, Nasrin female है, इनको अवार्ड दिया गया, ईरान के ह्यूमन राइट लॉयर नसरीन। दूसरा यूनाइटेड स्टेट के सिविल राइट, यूनाइटेड स्टेट में सिविल राइट की लड़ाई लड़ाई लड़ने वाले lawyer Bryan Stevenson, Bryan Stevenson, उनको भी अवार्ड दिया गया। उसके अलावा indigenous rights and environment, environment के क्षेत्र में काम करने वाले एक्टिविस्ट, इन्वायरमेंट के एरिया में काम करने वाले एक्टिविस्ट लूटी कनिंघम, लूटी कनिंघम, इनको भी अवार्ड दिया गया। निकारागुआ की है, निकारागुआ की। और हमारे फोर्थ हैं बेलारूस के, बेलारूस के ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, बेलारूस के ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट का नाम है एलिस बियालिकास्की, एलिस बियालिकास्की, इनको भी बेलारूस के, इनको भी ह्यूमन राइट अवार्ड, इसका एक्टिविस्ट है, राइट लाइवलीहुड अवार्ड दिया गया 2020 का। तो ग्रेटा थनबर्ग जिनको अवार्ड मिल चुका है, इस बार 2020 में इन चार हस्तियों को अवार्ड दिया गया। तो ये ऑल्टरनेटिव नोबेल प्राइज भी कहा जाता है। तो नोबेल प्राइज तो आपको याद रखना ही है, लेकिन इस तरह के अवार्ड जो मीडिया में, न्यूज में रहते हैं, बट हमारी जो नजर से कई बार निकल जाते हैं और एग्जाम में क्वेश्चन कई बार इससे घुमा फिरा के बन जाता है। इन चार नाम को याद कर लीजिएगा, जो चार नाम मैंने आपको यहां बताए स्लाइड में। एक दो बार जोड़ देंगे, कुछ बना लेंगे ट्रिक, तो ये याद रह जाएंगे।
Next, Seoul peace prize, Seoul peace prize हमारे मोदी साहब, मोदी साहब को भी सियोल पीस प्राइज मिल चुका है। सियोल पीस प्राइज इंपॉर्टेंट है, जब मोदी साहब को मिला था तब तो लगातार न्यूज़पेपर ने खबर किया था, लेकिन अब चूंकि भारत के अस्थि नहीं है तो कवर नहीं, लेकिन एग्जाम में इंटरनेशनल जो पर्सनैलिटीज हैं जिन्होंने को अवार्ड जीता उसके भी क्वेश्चन पूछता है। तो सियोल पीस प्राइज ये किसको मिला, आप सोचेंगे, आपको ताजुब होगा, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। अब सोचिए ओलंपिक कमेटी का मेन पर्सन, ओलंपिक कमेटी का प्रेसिडेंट, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का प्रेसिडेंट, उनका नाम है Thomas Bach. Thomas Bach International Olympic Committee IOC के प्रेसिडेंट। इनको basically Seoul peace prize 2020, Seoul peace prize 2020 दिया गया। अब पीस प्राइज है Seoul peace prize South Korea का, ये क्यों ऐसा मिला, क्या ऐसे वजह थी कि ओलंपिक कमेटी के ये हमारे थॉमस बैच जो प्रेसिडेंट को मिला? इसका कारण ये था, इन्होंने दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह का, टू जीरो वन एट का जो विंटर ओलंपिक हुआ था, 2018 का जो विंटर ओलंपिक हुआ था वो कोरियन पेनिनसुला में हुआ था, उन्होंने इसका सफलता से आयोजन करवाया, नंबर वन। दूसरी बात, इन्होंने पार्टिसिपेशन इंश्योर किया था नॉर्थ कोरिया का, क्योंकि नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया में लगातार तनाव रहता है, वहां पे उनके बीच में कंफ्लिक्ट वॉर होती रहती है, तो इन्होंने 2018 के विंटर ओलंपिक गेम में नॉर्थ कोरियन डेलीगेशन का पार्टिसिपेशन को इंश्योर करा, पीसफुली उस ऑर्गेनाइज इवेंट को किया, क्योंकि खेल जो स्पोर्ट है वो पीस को बढ़ावा देता है, प्रमोट करता है। नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया दोनों एक मंच पे इस ओलंपिक गेम में 2018 के विंटर ओलंपिक की बात कर रहा हूं मैं, 16 में जो हुआ था समर ओलंपिक, ये विंटर ओलंपिक है 18 वाला, इसमें बेसिकली किया। तो इन्होंने यहां पे जॉइंट नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया की वुमेन हॉकी टीम, एक जॉइंट टीम बनी थी नॉर्थ कोरिया की साउथ कोरिया की वुमेन हॉकी टीम, दोनों खिलाड़ी, दोनों, दोनों देशों के खिलाड़ी इन्होंने पार्टिसिपेट किए एक ही टीम में। तो ये पीस का ही काम है, पीस को बड़ा, इस तरह के इवेंट्स पीस को, शांति को बढ़ावा देते हैं, इसीलिए सियोल पीस प्राइज ये इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के प्रेसिडेंट थॉमस बैश को 2020 के लिए दिया गया। ये इंपॉर्टेंट है, इससे पहले मोदी साहब को भी अवार्ड मिल चुका है, इंपॉर्टेंट एग्जाम के हिसाब से। बिल्कुल राइट लाइवलीहुड अवार्ड 4% को है। अनिल चौहान जी, जीके और इंग्लिश। अनिल चौहान जी, सवाल क्या है आपका? मैं एग्रीकल्चर से हूं, जीके और इंग्लिश, शॉर्टकट ई सिलेबस बताओ।
देखिए अनिल चौहान जी, आप अच्छी बात है, एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर का अच्छा स्कोप है ACF में, अच्छी बात है। मेरा आपसे कहना है, आप किसी भी सब्जेक्ट ले रखा, आपने एग्रीकल्चर हो, आपके हॉर्टिकल्चर हो, किसी भी ऑप्शनल से आप ACF दे रहे हो, लेकिन जीके इंग्लिश दो ऐसे सेगमेंट हैं, इन दोनों पेपर में इंडिविजुअली आपको 35 परसेंट, थर्टी फाइव परसेंट मिनिमम score करना ही करना है। इन दोनों पेपर में सेपरेटली, सेपरेटली स्कोर करना है, नंबर वन। दूसरी बात, जीके और इंग्लिश, मैंने एक लेक्चर लिया था जिसमें कि मैंने आपको स्टडी डिस्कस की थी ए से एफ की लास्ट 50 डेज लिया था सेशन मैंने, उसमें मैंने पूरा फोकस किया था कि English is a game changer, English grammar is a game changer, English grammar को मत छोड़ना। छोटी ट्रिक, ऐसी कोई ट्रिक, छोटी ट्रिक नहीं होती है, आपको सिलेबस तो पूरा करना ही पड़ेगा अनिल जी, अनिल जी सिलेबस तो पूरा करना ही पड़ेगा। बाकी सभी साथियों को बताऊंगा मैं, सिलेबस को मत छोड़ना, क्योंकि कंपटीशन तो हर एग्जाम में टफ से टफ होता जा रहा है। पेपर कैसा भी आए, आसान आए, टफ आए, लेकिन कट ऑफ कभी भी नीचे नहीं गिरती है। क्यों नहीं गिरती है? Because demand supply का मिसमैच है। सीटें कितनी कम होती है और उम्मीदवार ईमानदारी से मेहनत करने वाले ज्यादा हैं। आप लोग ईमानदारी से मेहनत कर रहे हैं और ऐसे और भी साथी आपके जो मेहनत कर रहे हैं, और सीटों उस कम सीट के लिए फाइट होती है। तो यहां पे कंपटीशन एग्जाम में एक ही सॉल्यूशन होता है कि आप चीजों को कंप्लीट करके चलें, चाहे जीके की बात हो चाहे इंग्लिश की बात हो। इसीलिए मैं कोई टॉपिक लेता हूं, करंट अफेयर का लिया या जीके इकोनॉमिक्स का लिया या इंडियन ज्योग्राफी का लिया, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी का लिया, मेरी कोशिश हमेशा रहती है कि डिटेल में जाके इन डेप्थ उसका कवरेज दिया जाए, क्योंकि सवाल कैसा भी बने आप तैयार हैं, आपके पास सारे अस्त्र और शस्त्र हैं, आप युद्ध में कभी पराजित नहीं होंगे। यही प्राइम ऑब्जेक्टिव है। अनिल जी, I think मैंने आपकी बात को क्लियर कर दिया है। सभी साथियों का हेलो सोनू जी, सभी का यहां पे हार्दिक स्वागत है Unacademy के मंच पे। देखिए, अब ये हमने कुछ अवार्ड्स की बात करी, डिफरेंट कैटेगरीज में दिए गए, उसी कड़ी में लिटरेचर के क्षेत्र में, लिटरेचर में international Booker prize, international Booker prize ये इंपॉर्टेंट है लिटरेचर के क्षेत्र में। दो प्राइज होते हैं, एक मैन बुकर प्राइज भी होता है, कंफ्यूज मत होना, there is a difference between Man Booker Prize and International Booker Prize. यहां बात कर रहा हूं मैं इंटरनेशनल बुकर प्राइज की। तो यहां पे अनाउंस किया गया था, इसमें आपको अवार्ड मिला, यहां पे देखेंगे मारिके लुकास रिजनवेल्ट, रिजनवेल्ट, मारिके लुकास रिजनवेल्ट को इस अवार्ड से आपका नवाजा गया। ये बेसिकली नीदरलैंड्स की है, नीदरलैंड की है, डच है, नीदरलैंड की है। और इन्होंने जो किताब लिखी थी उस, उस किताब को ट्रांसलेट किया गया था इंग्लिश में। ये अवार्ड मिलता है आपका इंटरनेशनल बुकर प्राइज इंग्लिश में पब्लिकेशन के लिए। तो इन्होंने बुक लिखी थी बेसिकली, वो चूंकि नीदरलैंड से है उसको ट्रांसलेट किया गया था इंग्लिश में। ट्रांसलेट किसने किया? ट्रांसलेट किया था आपका मिशेल हचिनसन ने, इन्होंने इसको ट्रांसलेट किया, इन्होंने किताब लिखी और बुक का नाम था the discomfort of evening. The discomfort of evening, किताब का नाम the discomfort of evening. तो याद रखिएगा अवार्ड किसको मिला यहां पे? रिजनवेल्ट को। किताब का नाम क्या है, बुक का नाम क्या है? The discomfort of evening, the discomfort of evening. और जिन्होंने ट्रांसलेट किया, मिशेल ने यहां पे इनको ट्रांसलेट किया इंग्लिश में, क्योंकि ये नीदरलैंड की है, इन्होंने यहां पे डच से इसको ट्रांसलेट किया गया। तो ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज भी इंग्लिश में पब्लिकेशन, किसी बुक के पब्लिकेशन के दिया जाता है। चूंकि ये राइटर जो है नीदरलैंड की है, इसको ट्रांसलेट करने वाले को भी अवार्ड में से कुछ राशि दी गई। तो याद रखिएगा ये दो नाम लुकास रिजनवेल्ट और मिशेल, इन दोनों को अवार्ड मिलता है the discomfort of evening book के लिए। इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2020। अगेन अब यहां कंफ्यूजन, क्योंकि एक तो होता है इंटरनेशनल बुकर, एक है Man Booker Prize. Man Booker Prize दोनों में डिफरेंस है, दोनों ही आपका राइटिंग स्किल्स के लिए है, बुक्स के जो किताबें लिखी है उसके लिए है, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। This is Booker Prize 2020 Man Booker Prize, यहां पे अवार्ड मिलता है डगलस स्टुअर्ट को, डगलस स्टुअर्ट को अवार्ड मिलता है ये आपका मैन बुकर प्राइज, जो इनकी नोवेल थी शगी बेंग, उसके लिए उनको इस अवार्ड से नवाजा गया। तो दो नाम याद रखिएगा, वहां पे नाम बताया, यहां पे नाम याद रखना है आपको डगलस स्टुअर्ट, ये है मैन बुकर प्राइज, दोनों में फंडामेंटल डिफरेंस। तो इस तरह के सवाल कई बार कंफ्यूज कर देगा। अब आपको एग्जाम पूछना पूछेगा मैन बुकर प्राइज का, उसमें इंटरनेशनल बुकर प्राइज के नाम भी मेंशन कर देगा। तो एलिमिनेशन करना आना चाहिए, और जब तक कंसेप्ट क्लियर है, एकदम सही पढ़ा है, अब डिफरेंसेस मालूम है अवार्ड में, आपका सवाल गलत नहीं होगा। तो इसलिए इसको मैं इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछ सकता है, चाहे ACF हो, आने वाला RS प्री हो, कोई और एग्जाम रेलवे का दे रहे हो आप, एसएससी का दे रहे हो, सभी में हेल्प करता है। और देखिए लिटरेचर के क्षेत्र में हमारे भारत में भी कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड दिए जाते हैं, जिसके बाद मैं आगे करूंगा। उसी में एक अवार्ड है Tata literature lifeline award. Tata का जो ट्रस्ट है, रतन टाटा साहब का जो ट्रस्ट है, वो अवार्ड देता है Tata literature lifetime achievement award. Tata literature lifetime achievement award किसको मिला? फेमस नोबलिस्ट रस्किन बॉन्ड को। रस्किन बॉन्ड को मिलता है award Tata literature lifetime achievement award. इन्होंने तकरीबन 100 से ज्यादा, 100 के आसपास सब्सटेंशियल लेवल की बहुत ही सिग्निफिकेंट बुक्स इन्होंने पब्लिश करी हैं, लिखी हैं, तो इनको अवार्ड दिया गया Tata literature lifetime achievement award Ruskin Bond को। यह भी याद रखिएगा। अब कंफ्यूजन होता है कि टाटा भी लिटरेचर का अवार्ड भी देता है, तो ये चीजें तब आती हैं जब हम उस थ्योरी में उस करंट अफेयर को डिटेल में पढ़ते हैं। इसलिए बार बार एम्फेसिस करता हूं, in depth coverage, comprehensive way में करंट अफेयर कवर होना चाहिए। सवाल कैसा भी घुमा फिरा के आ जाए, you are ready to attempt that question. एक दो सवाल कमेंट पे ले लेता हूं मैं। राजस्थान जीके करंट से जीके में पैंतीस परसेंट हो जाएंगे सर, ताकि कम से कम, देखिए देखिए अनिल चौहान जी एक बात याद कर समझ लीजिए, बाकी सभी इस सवाल से मैं जो सवाल उन्होंने, सवाल इनका अच्छा है और ये सवाल मेरा पहले भी आ चुका है। कई लोग पूछते हैं, कैंडिडेट्स पूछते हैं कि क्या पैंतीस थर्टी फाइव परसेंट नंबर हम हम लेके चल रहे हैं। मान लीजिए आपने टारगेट लेके चला कि मुझे एग्रीकल्चर मैंने पढ़ लिया है, मैंने हॉर्टिकल्चर पढ़ लिया है, मैंने ऑप्शनल पढ़ लिया है, फोर्टी फाइव परसेंट मैं टारगेट लेके चल रहा हूं। हमारा टारगेट जब कम होता है ना तो असली स्कोर हमेशा उससे कम आता है। टारगेट फोर्टी फाइव परसेंट लेके चलोगे तो पैंतीस परसेंट कभी नहीं आएंगे, पहली बात। दूसरी बात ये, चूंकि मैंने कहा कंपटीशन आपका टफ है हर एग्जाम में, पटवार में भी कंपटीशन टफ है क्योंकि सीट्स और नंबर ऑफ कैंडिडेट्स का रेशियो उसमें मिसमैच है। तो अगर आप सिर्फ सुपरफिशियली पढ़ते हैं किसी एक सब्जेक्ट को, लेकिन दूसरे कैंडिडेट्स को डिटेल में पढ़ते हैं, सीटें कम है, दूसरे कैंडिडेट्स आपसे आगे निकल जाएंगे। तो अनिल जी अगेन बोलूंगा कि जीके हो चाहे इंग्लिश हो, अगर आपने नहीं पढ़ा है, अभी भी समय थर्टी नाइन डेज है आपके पास में, थोड़ा फोकस कीजिए, एटलीस्ट इतना कोशिश कर लीजिए कि हर टॉपिक का जो सिलेबस है उससे मेन मेन चीजें आपको दिमाग में रहें। लक्ष्य बुक पढ़ सकते हैं राजस्थान के लिए, राजस्थान के लिए RPSC बोर्ड की बुक को फॉलो कर सकते हैं और एनसीईआरटी बुक फॉलो कीजिए एटलीस्ट कम टाइम में देखने के लिए इंडियन पोर्शन को। लेकिन पढ़ना पड़ेगा, पैंतीस परसेंट टारगेट लेने से काम नहीं चलेगा, वो तो मिनिमम टारगेट है, मिनिमम टारगेट है। स्कोर जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें कितने आपके स्कोर आ रहे हैं, कितने अदर कैंडिडेट का स्कोर आ रहा है, उसके बीच में होगा कंपैरिजन। तो इसीलिए हल्के में नहीं लेना है। और मैं वापस बोलूंगा, इन डेप्थ कवरेज जितना हो सकता है आपसे हंड्रेड परसेंट अपना ईमानदारी से एफर्ट कीजिए। This is the only method to crack any exam. किसी भी एग्जाम को क्रैक करना हो, किसी भी एग्जाम में अच्छे नंबर लाने हो, आपको सिलेबस कवर करना चाहिए। खाली पैंतीस परसेंट सोच के मत चलें, क्योंकि एग्जाम अगर टफ आ गया, क्योंकि acf का जीके का पेपर ये ras लाइन पे रहेगा। अगेन बोल रहा हूं, acf का जीके का पेपर ras प्री लाइन पे रहेगा। और ras प्री में आप पेपर देख लीजिए दो हज़ार अठारह का, देख लीजिए दो हज़ार सोलह का, ट्रेंड चेंज हुआ है ras प्री में भी, तो सवाल की कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ रही है। इसको आप फर्स्ट ग्रेड से कंपेयर मत कीजिए। फर्स्ट ग्रेड डिफरेंट है, प्रोफाइल है, acf डिफरेंट प्रोफाइल है। acf में छह सात साल के प्रमोशन के बाद में आपको, आप UPSC के इंडियन फॉरेस्ट सर्विस लेवल तक पहुंच सकते हैं। तो इसीलिए बोल रहा हूं कि यहां पे कवर तो करना ही पड़ेगा, जितना हो सकता है सिलेबस को खत्म करने की कोशिश कीजिए। मैंने कई लेक्चर्स लिए हैं जहां मैंने बताया कि जीके के लिए कौन सी बुक्स पढ़नी है। अनिल जी आप उन लेक्चर रेफर कर सकते हैं lets crack rajasthan exam channel पे, जहां मैंने बताया कि जीके के लिए कौन सी बुक रेफर करें, चाहे वो आपका राजस्थान पार्ट हो चाहे आपका इंडियन जीके का पोर्शन हो।
अब स्पोर्ट्स कैटेगरी में एक और हमने नेशनल अवार्ड देख लिए, नेशनल स्पोर्ट अवार्ड देख लिया, अर्जुन अवार्ड देख लिया, हमने राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड देख लिया। अब उसी कैटेगरी में कई बार इस तरह के स्पोर्ट के अवार्ड होते हैं, इस पे भी सवाल बन जाते हैं। Single one liner current affair सवाल जो आता है हमेशा वन लाइनर ही आता है। अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो वो गलत ही होगा, तो इसीलिए कवर कीजिए। यहां पे अवार्ड है Laureus world sport award, Laureus world sport award, ये बर्लिन जर्मनी से अवार्ड दिया जाता है, लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड। तो लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड जो है ये हर साल world sportsman of the year, हर साल world sportsman of the year announce करता है। तो ये बेसिकली अवार्ड जो world sportsman of the year एक साथ दो लोगों को, एक साथ दो लोगों को दिया गया जॉइंटली। एक तो बार्सिलोना के हमारे फुटबॉल के स्ट्राइकर, बार्सिलोना के फुटबॉल के स्ट्राइकर सब जानते हैं मैसी, लियोनेल मैसी, मैसी का नाम हम सब जानते हैं, बहुत ही फेमस स्पोर्ट के फुटबॉल के खिलाड़ी मैसी, इनको अवार्ड दिया गया। दूसरा जॉइंटली जो इनके साथ जिन्होंने शेयर किया अवार्ड वो है लुइस हैमिल्टन, लुइस हैमिल्टन जो कि F one formula race, F one formula race के इंपॉर्टेंट ड्राइवर, जो ड्राइव करते हैं इस, उस फार्मूला रेस में पार्टिसिपेट करते हैं। तो यहां पे लुइस हैमिल्टन और बार्सिलोना के हमारे स्ट्राइकर मैसी फुटबॉल के, इन दोनों को जॉइंटली अवार्ड दिया गया Laureus world sport person of the year 2020। एक हमारे भारत के लिए गर्व की बात भी है और भारत के लिए ये एग्जाम के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है कि सचिन तेंदुलकर जो कि अब क्रिकेट नहीं खेलते हैं, काफी समय पहले संन्यास ले चुके हैं, लेकिन सचिन तेंदुलकर को भी इस अवार्ड में एक इंपॉर्टेंट अवार्ड मिला, उसका नाम है sporting movement award, sporting Laureus sporting movement award. जब भारत ने वर्ल्ड कप जीता था उस समय, उस मोमेंट पे सचिन तेंदुलकर का परफॉर्मेंस बेहद कमाल का था और भारत के विराट कोहली और जो खिलाड़ी उस समय थे टीम में, उन्होंने सचिन तेंदुलकर को अपने शोल्डर पे उठा के पूरे राउंड का पूरे ग्राउंड का राउंड लगाया था, पूरे ग्राउंड का राउंड लगाया था सचिन तेंदुलकर को अपने शोल्डर पे रख के। तो वो मोमेंट बहुत ही सिग्निफिकेंट था भारत के इतिहास में, तो ये अवार्ड उस मोमेंट के लिए दिया गया। इसका नाम ही है Laureus sporting movement award. Sachin को ये अवार्ड आपका दिया गया स्पोर्ट का। तो ये भी 2020 का award Laureus world sport award category में। और देखिए Laureus world team, world team of the year honour, world team of the year honour, किसी एक टीम को, एक टीम को उसकी परफॉर्मेंस के लिए world team of the year से नवाजा गया है लॉरियस अवार्ड। ये टीम है आपकी साउथ अफ्रीका की, साउथ अफ्रीका की रग्बी टीम, साउथ अफ्रीका की रग्बी टीम जिसने कि 2019 का रग्बी वर्ल्ड कप जो जापान में हुआ था वहां पे जीत हासिल की। तो साउथ अफ्रीका की रग्बी टीम जिसने कि 2019 के वर्ल्ड कप में जीत हासिल की, इसको भी लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड मिला। तो तीन चार नाम है, टफ नहीं है। सचिन का नाम तो आप सबको याद है, वो, वो मोमेंट भी याद है कि वर्ल्ड कप में जब साथी खिलाड़ियों ने इसको शोल्डर पे उठा के घुमाया था। और ये हमारे मेसी और लुइस हैमिल्टन, इनको मिलता है world sport person of the year 2020 Laureus award. तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको याद रखिए। खास तौर पे सचिन की उपलब्धि हम नहीं भूल सकते उस वर्ल्ड कप में। अब स्पोर्ट कैटेगरी में कई संस्थान कई अवार्ड्स दिए जाते हैं, तो मैंने यहां पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अवार्ड, सबसे पहले तो एग्जाम में important national sport award, Rajiv Gandhi award जो मैंने कवर कर दिया। अब ये जो ESPN sport award है ये भी इंपॉर्टेंट अवार्ड है स्पोर्ट कैटेगरी में। तो ESPN sport award ये दिएगा पीवी सिंधु को, पीवी सिंधु को, जिन्होंने कि third time, third time ESPN sport award category में female sport person of the year, female sport person of the year 2020 ESPN का अवार्ड ये इनको मिला। Third consecutive time, third consecutive time इनको अवार्ड, तीसरी बार लगातार अवार्ड मिला इनको। और देखिए जो सौरभ चौधरी हैं शूटिंग में, जिनको अर्जुन अवार्ड मिला है, मैंने बताया आपको सौरभ चौधरी को अर्जुन अवार्ड मिला है शूटिंग में। सौरभ चौधरी को बेसिकली मेल कैटेगरी में, मेल कैटेगरी में ये ESPN sport person of the year 2020 दिया गया। एक हमारी जो famous athlete racer Dutee Chand, famous athlete racer Dutee Chand, उसको अवार्ड मिलता है first winner of the courage award. इसको करेज अवार्ड, ESPN का करेज अवार्ड दिला मिला दूती चंद को। तो तीन नाम, पीवी सिंधु, सौरभ चौधरी और दूती चंद को मिला ESPN sport award. याद रखिएगा, ये भी घुमा फिरा के एग्जाम में पूछ सकता है। अब मैं लोगों के सवाल ले लेता हूं। सवाल देखिए परवल जी, साउंड की ऐसे कोई, साउंड की ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये परबल जी पूछे, साउंड का मेरे तरफ से साउंड का कोई इशू नहीं है, कोई टेक्निकल इशू नहीं। अपने एक बार सेटिंग को, पेज को रिफ्रेश कीजिए और अपनी माइक्रोफोन सेटिंग को चेंज की, चेक कीजिए। यहां पे कोई टेक्निकल इशू नहीं है as far as sound is concern, sound में कोई टेक्निकल इशू नहीं है। एक बार अपनी सेटिंग्स को चेक कीजिए, मोबाइल की, लैपटॉप की, आईपैड की, जो भी आप यूज कर रहे हैं। और जो सवाल उन्होंने पूछा है, ललित जी ने कि ACF ACF साइंस का सिलेबस, पूरा सिलेबस कवर किया है अनअकैडमी। बिल्कुल ACF ललित जी, ACF का साइंस के मैंने छह सात लेक्चर लिए थे अनअकैडमी प्लस पे, जिसमें कि मोर देन 80% मैंने कवर कर दिया था। और अभी दोबारा रिमेनिंग कुछ दिनों में मैं दो तीन यूनिट जो बच गई थी उसको भी कवर कर दूंगा। तो मान के चलिए अनअकैडमी के प्लस पे 80% ज्यादा आप आज भी देखेंगे अनअकैडमी के प्लस कोर्स पे, तो मेरा साइंस का सेगमेंट वहां पूरा कवर्ड है, more than 80-85%। Remaining 10 to 15% मैं इन दिनों में एक हफ्ते दो हफ्ते में दो यूनिट को या तो अनअकैडमी की स्पेशल क्लास या अनअकैडमी के प्लस कोर्स पर लेकर आ जाऊंगा, उसकी चिंता मत कीजिएगा। जो मैंने कमिट किया वो हमेशा पूरा किया। इन्वायरमेंट टेक्नोलॉजी पहले ही खत्म कर दिया था, अब दोबारा उसका रिवीजन करा रहा हूं और पांच यूनिट उसकी दोबारा से लेकर आ रहा हूं फ्रॉम ट्वेल्थ ऑफ जनवरी। उसी के साथ में जो साइंस एंड टेक का पोर्शन है ये भी मैं आपका 80% खत्म कर चुका हूं। रिमेनिंग जो पोर्शन है उसको मैं कवर बहुत सून कर दूंगा। तो ये एक और अवार्ड हमारा Ayush International Olympic Committee IOC, International Olympic Committee IOC ने basically life time coach category में, कोच कैटेगरी में बैडमिंटन के हमारे भारत के उस्ताद, बैडमिंटन के भारत के उस्ताद, बहुत इन्होंने बैडमिंटन में जो देश को सेवाएं दी हैं वो एकदम सराहनीय है। बैडमिंटन के फील्ड में इन्होंने जो काम किया है, आज पीवी सिंधु की बात होती है, साइना नेहवाल की बात होती है, लेकिन this is the real person behind the curtain. ये वो शख्स हैं जिन्होंने की सभी खिलाड़ियों को बैडमिंटन में आज भारत में जो प्रतिभा हम देख रहे हैं और पीवी सिंधु ने जो मेडल हासिल करे, ये कोच, ऐसे कोच, ऐसे बेसिकली गुरु हैं बैडमिंटन के, इनको अवार्ड मिलना लाजिम था और बिल्कुल एकदम सही कदम उठाया। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने आपका life time achievement achievement award coach category में दिया है पुलेला गोपीचंद को। पुलेला गोपीचंद को ये बैडमिंटन के जो हमारे कोच है, उस्ताद है, इनको अवार्ड दिया गया। 2019 का अवार्ड था, 2020 में कन्फर्ड किया गया। अवार्ड 2019 का था, 2020 में कन्फर्ट किया गया, इसलिए मैंने कवर किया इसको। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया मेल कैटेगरी में। तो ये एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कोई भी एग्जाम हो, सिर्फ ACF की बात नहीं है, ये चीजें सभी EXAMS में, ras का प्री होने वाला एग्जाम, उसके साथ में आपके एसएससी के एग्जाम, रेलवे एनटीपीसी जो लोग एग्जाम दे रहे हैं उसका, पटवार के एग्जाम, सभी EXAMS में ये चीजें उतनी ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि करंट की चीजें हर एग्जाम में आती हैं।
वीरेंद्र जी आपको भी गुड, गुड इवनिंग। सभी साथियों का Unacademy के मंच पे हार्दिक स्वागत है। ras की वैकेंसी, राहुल जी ने पूछा ras की भर्ती के बारे में। देखिए ras की भर्ती यदि 2018 का मामला कोर्ट का इतना जो चक्कर नहीं होता तो शायद फैब तक या मार्च तक वैकेंसी आ जाती, लेकिन अभी ras 2018 की जो भर्ती है वो कोर्ट में लंबी आप जानते हैं डबल बेंच में मामला गया हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि जल्दी इस पर इसका निपटारा होगा और जो हमारे साथी हैं जो ईमानदारी से तैयारी कर रहे हैं उनके हित में फैसला आए और 2018 की भर्ती जैसे ही अपनी एंड स्टेज पे होगी, ras 2021 भर्ती जल्द आएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि कब आएगी, आ जाती। अब 18 की वैकेंसी थोड़ा सा टाइम लग रहा है, उम्मीद कर सकते हैं कि जैसे उसका निपटारा होने वाला होगा ras 2021 भर्ती आएगी। अभी फाइल डीओपीटी के पास है। जैसे ही जो अभी कुछ दिनों पहले अखबार में खबर भी आई थी कि जो हमारे भूपेंद्र सिंह यादव जी जो हैं RPSC के चेयरमैन, इन्होंने चिट्ठी पत्र लिखा है डीओपीटी को और ये अभ्यर्थना मांगी है, अभ्यर्थना दो हमें जो डिफरेंट डिपार्टमेंट की सीट है ras में वो बेसिकली डिटेल्स हमें शेयर करो ताकि हम विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट जारी कर सकें। तो अभी उस पर बात चल रही है, देखिए जल्दी फैसला होगा। और ये मैं दावे से कह सकता हूं क्योंकि भूपेंद्र सिंह यादव जी RPSC के चेयरमैन, इनका कार्यकाल इसी वर्ष 2021 में आपका फिनिश हो जाएगा दिसंबर तक। तो उससे पहले ही चाहेंगे कि एटलीस्ट ras की मेंस एग्जाम करवा लें। तो उम्मीद कर सकते हैं कि मार्च अप्रैल तक कोई संभावना बनेगी ras की भर्ती आने की, उससे पहले आ गई तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मार्च अप्रैल तक उम्मीद आप कर सकते हैं ras 2021 के लिए। थोड़ा और डिले भी इसमें हो सकता है because of RAS 2018 vacancy जो कि पेंडिंग है फाइनल। तो ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड याद रखिएगा फुलेला गोपीचंद का, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखिए movies entertainment world, movies entertainment world, इनसे भी अवार्ड, इनसे भी अवार्ड पूछे जाते हैं क्योंकि ये ऐसी अवार्ड हैं जो कि पूरे वर्ल्ड ग्लोबल लेवल पे हैं, चाहे कोई भी एग्जाम हो। तो ऑस्कर का 2020 का अवार्ड जो मिला था मूवीज के लिए, वो मिलता है आपका पैरासाइट पिक्चर को, Parasite movie, Parasite movie Korean movie, इसको अवार्ड मिला पैरासाइट मूवी को 2020 का ऑस्कर अवार्ड। चाहे वो बेस्ट पिक्चर की बात हो, चाहे बेस्ट डायरेक्शन की बात हो, चाहे बेस्ट इंटरनेशनल फीचर की फिल्म की बात हो, इंटरनेशनल फीचर फिल्म की बात हो, बेस्ट पिक्चर की बात है, बेस्ट डायरेक्शन की बात है, तीनों कैटेगरीज में पैरासाइट को बेस्ट मूवी का अवार्ड दिया गया। और इसको writing of the original skill screen play, writing of the original screen play के लिए भी अवार्ड मिला। तो चार कैटेगरी, टोटल चार कैटेगरीज में ऑस्कर का अवार्ड पैरासाइट मूवी को दिया गया था।
पहली बात। दूसरी बात, जो इस मूवी के प्रोड्यूसर हैं बॉन्ग जून हू, बॉन्ग जून हू जो इस मूवी के प्रोड्यूसर हैं, उनको बेसिकली तीन, जो तीन best picture, best direction, best international feature film, उस तीन अवार्ड इनके खाते में गए, बॉन्ग जून हू के खाते में। तो याद रखिएगा ऑस्कर अवार्ड की बात की जाएगी तो पैरासाइट पिक्चर चार ऑस्कर अवार्ड याद रखिए, इंपॉर्टेंट है ये भी, क्योंकि ये चीजें तो साल में एक बार अवार्ड होता है और एंटरटेनमेंट जगत का बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है आपका Oscar award. Oscar award 2020 best actor, best actress के लिए, लीडिंग एक्टर के लिए मिला लीडिंग रोल में जॉक्विन फोनिक्स को। जोकर मूवी में फोनिक्स ने लीडिंग रोल का जो कैरेक्टर प्ले किया था उसको अवार्ड दिया गया। फीमेल कैटेगरी में एक्ट्रेस में मिलता है रैनी जेलवेगर को। Renee Zellweger actress in a leading role, movie है जुड़ी, जुड़ी मूवी, रैनी जेलवेगर, और वहां पे फोनिक्स को मिलता है जोकर का अवार्ड, जोकर मूवी में actor in a leading role. तो ये भी ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्ट्रेस, इसको भी याद रखना है। ये तो बात हो गई इंटरनेशनल अवार्ड्स की। भारत में, भारत में जो मूवीज बनती हैं उसके अवार्ड में एक इंपॉर्टेंट अवार्ड है आपका Filmfare award. Filmfare award sixty fifth. अभी नया तो अब आएगा, नया तो अब अगले कुछ दिनों में, महीनों में आपको पता लगेगा नया सिक्सटी सिक्स अवार्ड। लेकिन ये पैंसठवां जो फिल्म अवार्ड था सिक्सटी फिफ्थ वाला, ये दो हज़ार उन्नीस, 2019 की मूवी के लिए दिया गया 2020 में अवार्ड 2020 में दिया गया for 2019 movies, sixty fifth Filmfare award. तो यहां पे best actor in leading role male category में रणवीर सिंह, रणवीर सिंह को अवार्ड मिलता है गली बॉय के लिए। रणवीर सिंह को अवार्ड मिलता है यहाँ पे गली बॉय के लिए। Best actor in a leading role male category. Best actor in a leading role female category मिलता है आपका आलिया भट्ट को, आलिया भट्ट को गली बॉय के लिए अवार्ड। और बेस्ट डायरेक्टर था वो मिलता है जोया अख्तर को गली बॉय। तो गली बॉय बेसिकली आपका चार अवार्ड, बेस्ट एक्टर हो, बेस्ट एक्ट्रेस है, बेस्ट डायरेक्टर जोया अख्तर, और बेस्ट मूवी का अवार्ड भी गली बॉय को मिला। तो बेस्ट मूवी यहां पे गली बॉय। सिक्सटी फिफ्थ जो फिल्म फेयर अवार्ड था 2019 की मूवी के लिए जो 20 में दिया गया, इसमें गली बॉय छाया रहा। चाहे बेस्ट एक्टर की बात हो, बेस्ट मूवी की बात हो, बेस्ट डायरेक्टर की बात हो, चाहे बेस्ट एक्ट्रेस की बात हो, चारों कैटेगरीज में अवार्ड से नवाजा गया। अब देखिए ये चीजें इंटरनेशनल, अगेन बोलता हूं, इंटरनेशनल जो इवेंट्स होते हैं, इंटरनेशनल अवार्ड होते हैं, उनकी अपनी अलग ही पहचान रहती है। और खास तौर पे कोई ऐसा अवार्ड जो कि यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशन के द्वारा दिया जा रहा है, तो वो तो एग्जाम में बहुत क्रिटिकल हो जाता है।
तो यहां पे देखेंगे आप जो आपका अवार्ड दिया गया, ये मैं पहले 2019 का अवार्ड कवर करूंगा, फिर 2020 का अवार्ड बताऊंगा। ये अवार्ड है आपका क्लाइमेट के क्षेत्र में, इन्वायरमेंट के क्षेत्र में 2019 का champion of the earth award, champion of the earth award, champion of the earth award 2019 का। ये किसको दिया गया था? ये इन्वायरमेंट के क्षेत्र में यूनाइटेड नेशन का हाईएस्ट, सबसे सुप्रीम लेवल का अवार्ड है champion of the earth award 2019 की बात कर रहा हूं, 2019 की। ये अवार्ड दिया गया था फ्राइडे फॉर फ्यूचर को। अवार्ड किसको मिला था? Friday for future. Friday for future जो है यूनाइटेड नेशन का champion of the earth award से नवाजा गया। इसने क्लाइमेट एक्शन के लिए, क्लाइमेट एक्शन के लिए बहुत आवाज उठाई और इस ग्रुप को जो लेड कर रही थी वो आप सब जानते हैं स्वीडन की रहने वाली ग्रेटा थनबर्ग, स्वीडन की रहने वाली ग्रेटा थनबर्ग, जो कि टीनेज एज में क्लाइमेट के मुद्दे पे इन्होंने मूवमेंट को लीड किया। मूवमेंट का नाम था Friday for future. Friday for future United Nation का champion of the award earth award से 2019, ये बात कर रहा हूं मैं 2019, 2019 में ये अवार्ड दिया गया। तो 2019 की बात करेगा champion of the earth award Greta Thunberg के फ्राइडे फॉर फ्यूचर इस पर्टिकुलर मुहिम को, इस मूवमेंट को यूनाइटेड नेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है, इसको आपको कंठस्थ याद रखना चाहिए। अब यही अवार्ड 2020 में, मैंने 2019 का इसलिए बताया ग्रेटा थनबर्ग के सवाल पूछे गए हैं कुछ EXAMS में। अब 2020 का भी आपको याद रखना है। 2020 में champion of the earth award, यहां पे नाम आप देख सकते हैं फ्रैंक बेनीमारामा, फ्रैंक। दूसरा याकूबा, याकूबा को भी मिला इंस्पिरेशन एंड एक्शन के लिए। Third doctor Fabian, doctor Fabian को मिलता है साइंस एंड इनोवेशन के लिए। तीन नाम है आपके सामने, फ्रैंक, याकूबा और फैबियन। इन तीनों को डिफरेंट फील्ड में यूनाइटेड नेशन का champion of the earth award Frank को तो मिलता है पॉलिसी लीडरशिप के लिए, याकूबा को मिलता है इंस्पिरेशन एंड एक्शन के लिए, और फैबियन को मिलता है साइंस एंड इनोवेशन के लिए। Champion of the earth award United Nation का 2020। आगे देखिए तीन नाम और हैं, तीन नाम और हैं यहां पे, मिंडी लबर, मिंडी लबर एंटरप्रेन्योरशिप के लिए, Robert Bullard life time achievement, life time achievement के लिए, और हमारा नेमोंटे, नेमोंटे को मिलता है इंस्पिरेशन एक्शन के लिए। तो कई कैटेगरीज में champion of the earth award मिलता है, उसमें से एक कैटेगरी इन्वायरमेंट की थी जिसमें कि फ्राइडे फॉर द फ्यूचर का मैंने आपको 19 का अवार्ड बताया। यहां पे और नाम भी है, इनको भी नोट करते चलें क्योंकि बाई चांस एग्जाम में फ्रैंक, याकूबा, फैबियन, मिंडी, रॉबर्ट या नेमोन्टे, इनका नाम आपसे एग्जाम में पूछ लेता है तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि यार ये तो मैंने पढ़ा नहीं था, ये ये किस तरह का नाम है, कहां से ये सवाल पूछ लिया। क्योंकि champion of the earth award United Nation का अवार्ड है, जो अवार्ड यूनाइटेड नेशन के होते हैं वो एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि ये सबसे बड़ा संस्थान इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे तो यूनाइटेड नेशन नंबर वन पे है, इसलिए इसके अवार्ड तो आपको याद होने ही चाहिए एटलीस्ट। तो डायरी में, कॉपी में, जहां चले या तो उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस इमेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पीडीएफ में शेयर कर दूंगा जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया है, लेकिन आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या डायरी में, कॉपी में एटलीस्ट नाम याद रख लीजिए। खुद के बनाए हुए नोट्स हमेशा बहुत इफेक्टिव रहते हैं क्योंकि वो आपको याद रहता है। पीडीएफ देने में कोई दिक्कत नहीं, पीडीएफ में शेयर भी कर दूंगा, लेकिन मैं वापस बोल रहा हूं, खुद के बनाए हुए नोट्स से इंसान को याद रहता है कि उसने क्या लिखा था कॉपी में। एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है तो मेमोरी में बिल्कुल कनेक्ट हो जाता है वो चीज। तो खुद के नोट्स, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई भी एजुकेटर को आप फॉलो कर रहे हो, जरूर बनाइए। ये मेरा आपसे एक सजेशन है। देखिए acf के लिए, acf के लिए मैं ये बताना चाहता हूं आपसे, इंग्लिश ग्रामर में acf के लिए एक चीज बोलना चाहूंगा, क्योंकि करंट अफेयर की जहां तक बात है, लोगों ने पूछा, कमेंट पढ़े मैंने, acf के लिए आपको करंट अफेयर में पुरानी चीजें देखनी पड़ेंगी, 19 का आर देखना पड़ेगा, 20 का भी देखना पड़ेगा, because chairman change, chairman change है। दीपक उप्रेती साहब जो चेयरमैन थे उस समय पेपर बन चुका था, ये सबको पता है, लेकिन अब जो है हमारे नए भूपेंद्र सिंह यादव जी वो चेयरमैन आ गए। अब वो पेपर को वो ही रखेंगे या पेपर चेंज कर देंगे या उसमें क्वेश्चंस बदल देंगे, ये सब उनके हाथ में डिस्क्रिप्शन पावर है। मैं कई बार बोल चुका हूं आपसे कि चेयरमैन के पास पेपर को चेंज करने की, पेपर में क्या क्वेश्चन आएंगे उसकी पूरी पावर रहती है, वो किसी को पता नहीं होता। तो जो चेयरमैन है वो पेपर चेंज कर दिया, 2020 का करंट अफेयर आ गया, तो आपको मुसीबत हो जाएगी। इसलिए बोल रहा हूं मैं कि 2019 का, 2020 का, 2019 के अप्रैल से कम से कम दिसंबर या जनवरी 2021 तक करंट अफेयर पढ़ते चलें। दिसंबर 2020 का करंट अफेयर फ्रॉम अप्रैल 2019, डेढ़ साल का कवर करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं है, एग्जाम दो बार पोस्टपोन ऑलरेडी हो चुका है और पेपर पहले बन गया था, दोबारा वही आ गया तो पुराना पूछेगा, पेपर नया बना तो नया करंट आएगा। तो इसलिए हमें अपनी तैयारी को ये सोचते हुए कि कैसा भी क्वेश्चन पेपर आ जाए आप तैयार रहें, दोनों तरह से तैयार रहिए, यही एकमात्र रास्ता है। तो ये नाम मैंने बता दिए, इनको नाम को याद रखना। अभी एक किसी ने पूछा है मुझसे सवाल, इस एग्जाम में ऑप्शन में स्केलिंग होगी क्या? देखिए स्केलिंग का नोटिफिकेशन में जिक्र नहीं है, स्केलिंग का नोटिफिकेशन में जिक्र नहीं है, लेकिन लेकिन 2011 की भर्ती जो आई थी लास्ट टाइम पे, जो कैंडिडेट्स हैं उनसे हमारी खुद की बात हुई, बल्कि कुछ साथी भी हैं 2015 में जिन्होंने ज्वाइन किया, उनसे मेरी खुद बात हुई, वहां पे स्केलिंग हुई थी, पुरानी भर्ती में स्केलिंग हुई थी, पुरानी भर्ती में भी नोटिफिकेशन में नहीं लिखा था। दूसरी बात, जब RPSC गए, RPSC से बात करी, डेप्यूटी सेक्रेटरी से बात करी, उनसे बात जब करी तो उन्होंने मुझे कोई फॉर्मूला तो नहीं बताया स्केलिंग का, लेकिन ये जरूर कहा था कि नियम के अनुसार प्रक्रिया की जाएगी। तो उनकी बात से हिंट आइडिया लग रहा था कि ये स्केलिंग यहां पर हो सकती है, संभावना है क्योंकि पुरानी भर्ती में स्केलिंग हुई है। आप इसको ras से कंपेयर मत करो, ras में ऑप्शनल पेपर नहीं है। ras में स्केलिंग होती थी 2013 से पहले, 13 के बाद स्केलिंग हटा दी गई। कारण क्या था, हाई कोर्ट ने आदेश दिया, और वैसे भी ras पेपर में मेंस में ऑप्शनल पेपर नहीं आते हैं। पर acf में आपके टोटल चौदह, फोर्टीन ऑप्शनल पेपर हैं, चौदह acf में। कैसे कंपेयर करोगे आप एग्रीकल्चर को मैथमेटिक्स से, या मैथमेटिक्स को हॉर्टिकल्चर से, या आप इंजीनियरिंग सब्जेक्ट को जूलॉजी बॉटनी से कैसे कंपेयर करोगे? दोनों के बिल्कुल डिफरेंट टाइप के पेपर बनते हैं। तो स्केलिंग करने से लेवल प्लेइंग फील्ड आ जाती है, उनका फॉर्मूला होता होगा, वो उन्होंने डिस्क्लोज नहीं करा। तो नोटिफिकेशन में जिक्र नहीं है, लेकिन पुरानी भर्ती के हिसाब से और RPSC ने जो जवाब दिया उसके अनुसार स्केलिंग होनी चाहिए एज पर my opinion. बाकी समय के साथ हमें पता लग जाएगा कि क्या होता है, क्योंकि मार्क्स तो आएंगे भी और वो आपका स्कोर दिखेगा फाइनली कि स्कोर क्या था आपका, तो आप एनालाइज कर सकते हो कि मैंने आपने क्वेश्चन ज्यादा किए, आंसर कीजिए इतने में बन रहे थे और फाइनल स्कोर कितना है। तो स्केलिंग का बारे में चीजें पता लग जाएंगी समय के साथ में। अभी आप फोकस कीजिए किसी भी तरह से मैक्सिमम स्कोर करने की, चाहे कोई भी ऑप्शनल पेपर हो आपका, एग्रीकल्चर हो, हॉर्टिकल्चर हो, इंजीनियरिंग पेपर हो, मैक्सिमम स्कोर करना है। वो इस तरीका जो ras प्री में, ras मेंस में हम लगाते हैं, वो यहाँ acf में हमें लगाना है अच्छे अच्छा स्कोर करने की, यही हम सबके हाथ में है। तो ये, ये आपका अभी छह नाम मैंने बता दिया आपको। आगे देखिए, अब ग्रेटा थनबर्ग को कई अवार्ड मिले हैं। स्वीडन की इन्वायरमेंट के क्लाइमेट के क्षेत्र में काम करने वाली बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी ग्रेटा थनबर्ग, कई अवार्ड मिले हैं इनको। तो ग्रेटा थनबर्ग को अवार्ड मिला गुलबैंकियन, गुलबैंकियन प्राइज ह्यूमैनिटी के लिए। अब देखिए, नाम इन्वायरमेंट का होता है हमेशा, जब भी ग्रेटा थनबर्ग का नाम आता है एक इमेज आती है इन्वायरमेंट, पर्यावरण, और दूसरा स्वीडन कंट्री, तीसरा टीनेजर है। लेकिन इनको अवार्ड मिलता है, इनको कई अवार्ड लगातार मिलते आ रहे हैं इनके कामों के लिए। तो गुलबैंकियन प्राइज ह्यूमैनिटी के लिए पहली बार ये अवार्ड दिया गया है, पहली बार ये अवार्ड दिया गया, इससे पहले अवार्ड दिया नहीं गया। 2020 में फर्स्ट टाइम अवार्ड दिया गया था Gulbenkian award prize for the humanity, for humanity के लिए इनको अवार्ड दिया गया। तो ये आप याद रखिए, इसलिए मैं इसको इंपॉर्टेंट कर देता हूं क्योंकि फर्स्ट टाइम ये अवार्ड दिया गया है, फर्स्ट टाइम।
भारत के लिटरेचर के अवार्ड, भारत में जो लिटरेचर के अवार्ड होते हैं वो एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। भारत में लिटरेचर मिलने वाले अवार्ड, उसी अवार्ड की श्रेणी में ज्ञानपीठ अवार्ड, इसको हिंदी में ज्ञानपीठ लिखते हैं, यहाँ पे इंग्लिश में स्पेलिंग जे से स्टार्ट होती है, पर बोला उसको ज्ञानपीठ अवार्ड ही जाता है। ज्ञानपीठ अवार्ड लिटरेचर का, ये इंपॉर्टेंट हमारे लिटरेचर के शख्स पोइट अभी तो नहीं रहे, अभी तो ये नहीं रहे, अभी ये अलाइव नहीं है। तो बेसिकली 2019 का, 2020 का तो अब आएगा, 2020 का तो अब आएगा आने वाले दिनों में, लेकिन 2019 का अवार्ड, अवार्ड दिया गया था 20 में। 2019 का ज्ञानपीठ अवार्ड ये मिलता है मलयालम, मलयालम केरला के रहने वाले फेमस पोइट, मलयालम के पोइट है, इनका नाम है अकितम अच्युतम नंबोदरी, अकितम अच्युतम नंबोदरी, अकितम अच्युतम नंबोदरी, इनका पूरा नाम। मलयालम पोइट, केरला के पोइट, 2019 के लिए इनको ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया। और ये फिफ्टी फिफ्थ नंबर का, पचपनवें नंबर का, फिफ्टी फिफ्थ नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड था। तो फिफ्टी फिफ्थ नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड अकीतम अच्युतम नंबोदरी को मलयालम पोइट हैं, इनको ये नवाजा गया। तो ये आपको याद होना चाहिए। साहित्य अकादमी अवार्ड, साहित्य अकादमी अवार्ड तो एग्जाम के हिसाब से भारतीय लिटरेचर में, भारतीय लिटरेचर में अपनी खासा इमेज, खासी पहचान रखते हैं साहित्य अकादमी अवार्ड। इससे सवाल लगातार पूछे गए हैं कई EXAMS में। साहित्य अकादमी अवार्ड आपका acf/fro में पूछ सकता है, ras प्री में पूछ सकता है, रेलवे एनटीपीसी में पूछ सकता है, किसी भी एग्जाम में साहित्य अकादमी अवार्ड से क्वेश्चन पूछ सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है। साहित्य अकादमी अवार्ड जो है तेईस, तेईस, ट्वेंटी थ्री लैंग्वेजेस, तेईस भारतीय भाषाओं में, उसमें इंग्लिश भी शामिल है, उसमें ट्वेंटी थ्री लैंग्वेजेस में अवार्ड दिए जाते हैं हर साल। Annually these award, this award is given in 23 languages. Literature का बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड। तो आप एग्जाम आप तैयारी कर रहे हैं RPSC की, ACF का एग्जाम है, चाहे ras का एग्जाम है, राजस्थान का एग्जाम दे रहे हैं। राजस्थान के एग्जाम में राजस्थान के व्यक्ति का या राजस्थानी भाषा में जिन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड जीता वो तो इंपॉर्टेंट रहेगा ही। राजस्थान के एग्जाम में राजस्थानी या राजस्थान की भाषा में, राजस्थानी लैंग्वेज में जिसने अवार्ड जीता वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो राजस्थानी जो अवार्ड मिलता है वो राजस्थानी लैंग्वेज में, राजस्थानी लैंग्वेज में बारीक बात, बारीक बात जो कि शॉर्ट स्टोरी है, शॉर्ट स्टोरीज की किताब है, छोटी छोटी स्टोरी, स्मॉल स्टोरीज, कंपाइलेशन है उसका बारीक बात में, राजस्थानी लैंग्वेज में लिखी गई किताब। इसके लिए मिलता है अवार्ड राम स्वरूप किसान को। राम स्वरूप किसान को अवार्ड मिलता है बारीक बात के लिए। शॉर्ट स्टोरीज हैं ये, शॉर्ट स्टोरीज राम स्वरूप किसान को मिलता है बारीक बात के लिए अवार्ड। ये किताब भी आप यहां पे देख सकते हैं। तो बारीक बात शॉर्ट स्टोरी से कंपाइलेशन, साहित्य अकादमी का अवार्ड राजस्थानी लैंग्वेज में जाता है राम स्वरूप किसान को बारीक बात किताब के लिए। इसको अच्छे से रट लेना, समझ लेना, इसी क्लास में याद कर लेना, इससे क्वेश्चन आए तो गलत नहीं होना चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. यहां इसको मैंने वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर दिया, इससे क्वेश्चन आ सकता है। अगेन बोल रहा हूं, ये सवाल इस तरह के होते हैं, चाहे ras हो, acf हो, कोई भी एग्जाम हो, जो राजस्थान का एग्जाम है, राम स्वरूप किसान का नाम आपको कंठस्थ याद होना चाहिए। राजस्थान की जो लैंग्वेज, राजस्थानी लैंग्वेज, बारीक बात किताब के लिए इनको अवार्ड से नवाजा गया। देखिए फिजिक्स केमिस्ट्री किसका ऑप्शन, देखिए आप लोग मैंने डिस्कस कर सकते हैं ऑप्शनल पेपर के बारे में। कोई भी ऑप्शनल पेपर है उसके लिए acf के लिए तीन बातें हमेशा कॉमन रहेंगी। पहली बात ग्रेजुएशन की टेक्स्ट बुक, दूसरा यूजीसी नेट की बुक्स, और तीसरा आपके जो पेपर्स इलेवन ट्वेल्थ क्लास के एनसीईआरटी में कुछ टॉपिक्स है वो भी कवर करना है, चाहे कोई भी ऑप्शनल हो, physics, chemistry, biology, zoology, botany, जो भी आपका ऑप्शनल है। साहित्य अकादमी अवार्ड 2019 का अवार्ड 2019 का है, 20 मिला। अब 20 का अवार्ड अभी कुछ दिनों बाद नाम आएगा सामने। ये अवार्ड 19 के अवार्ड है, 20 में दिए गए थे, याद रखिएगा। साहित्य अकादमी अवार्ड 2019 का, ये हिंदी, हिंदी लिटरेचर के लिए, हिंदी लिटरेचर के लिए किसको मिला? आपका नंद किशोर आचार्य। नंद किशोर आचार्य को हिंदी लिटरेचर के लिए, again it is important, exam के हिसाब से नाम इंपॉर्टेंट है। Person in news, place in news, book in news, ये करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं। पर्सन, प्लेस, बुक। तो नंद किशोर आचार्य साहब, नंद किशोर आचार्य को हिंदी लिटरेचर के लिए आपका साहित्य अकादमी अवार्ड 2020 से नवाजा गया। नंद किशोर आचार्य, इनकी किताब का नाम है छीलते हुए अपनों को, छीलते हुए अपनों को पोइट्री, ये पोइट्री है, छीलते हुए अपनों को, किताब का नाम भी याद रखिए, छीलते हुए अपनों को, हिंदी में पोइट्री है। नंद किशोर आचार्य, नंद किशोर आचार्य, छीलते हुए अपनों को, हिंदी में पोइट्री। ये भी एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो।
एक और साहित्य अकेडमी अवार्ड, अब देखिए ये कांग्रेस के जाने माने नेता, कांग्रेस के जाने माने नेता हस्ती, पर इनको भी साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया। तो आमतौर पे जब क्वेश्चन में इनका नाम आता है ना तो लोग उसको टिक नहीं करते, सोचते हैं ये तो ये तो पार्लियामेंट्री है, कांग्रेस के नेता, इनका क्या काम होगा, लेकिन इनको भी अवार्ड दिया गया। Sahitya Akademi award English English language में किताब लिखी इन्होंने, एन एरा ऑफ डार्कनेस। किताब देखिए, किताब की image, an era of darkness, आजादी के समय, भारत की आजादी के समय की किताब एन एरा ऑफ डार्कनेस, उसको सिग्निफाई करती है ब्रिटिश एम्पायर। भारत में जो ब्रिटिश एम्पायर था उससे संबंधित किताब an era of darkness, non fiction, non fiction book है इंग्लिश लैंग्वेज के लिए। शशि थरूर को इस अवार्ड, साहित्य अकेडमी अवार्ड से नवाजा गया था। तो ये 2019 के तीन नाम बताए मैंने आपको, एक रिवीजन कर लेते हैं। पहला राम स्वरूप किसान, राजस्थान की किताब बारीक बात, राजस्थानी लैंग्वेज, राजस्थानी लैंग्वेज बारीक बात, शॉर्ट स्टोरी के लिए इनको अवार्ड मिला राजस्थानी लैंग्वेज में, राम स्वरूप किसान। दूसरा है नाम आपका नंद किशोर आचार्य, हिंदी लैंग्वेज में छीलते हुए अपनों को, छीलते हुए अपनों को पोइट्री में अवार्ड मिलता है। थर्ड नाम है आपका शशि थरूर, शशि थरूर इंग्लिश की किताब an era of darkness, non fiction movie, इनको मिलता है इंग्लिश लैंग्वेज में। टोटल 23, 23 लैंग्वेजेस में साहित्य अकेडमी अवार्ड दिए जाते हैं। बाकी लैंग्वेज आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। तीन, हिंदी, इंग्लिश और आपकी राजस्थानी, ये तीन आपको आनी चाहिए। अब हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, इससे भी क्वेश्चन बनेगा, इससे भी क्वेश्चन बनेगा। पद्मा अवार्ड, पद्मा अवार्ड ये इंडिया के भारत रत्न के बाद, भारत रत्न के बाद Padma award one of the highest civilian, one of the highest highest civilian award माने जा, जाते हैं आफ्टर भारत रत्न। ये तीन कैटेगरीज में, तीन कैटेगरीज में कन्फर्ट करे जाते हैं। Number one Padma Vibhushan, Padma Vibhushan, number two Padma Bhushan और number three Padmashri. Padma Vibhushan, Padma Bhushan and number three Padmashri, तीन कैटेगरीज में अवार्ड दिए जाते हैं। ये अवार्ड दिए जाते हैं various disciplines, various field, various activities like art के क्षेत्र में काम करने के लिए, सोशल वर्क की फील्ड में काम करने के लिए, पब्लिक अफेयर की फील्ड में काम करने के लिए, साइंस एंड इंजीनियरिंग में काम करने के लिए, ट्रेड एंड इंडस्ट्री में काम करने के लिए भी दिया जा सकता है, मेडिसिन की फील्ड में, लिटरेचर की फील्ड में, एजुकेशन में, स्पोर्ट्स में, सिविल सर्विसेज में। तो तमाम फील्ड्स मैंने अंडरलाइन करी हुई है, art, social work, public affair, science, engineering, trade and industry, medicine, literature, education, sport, civil service, इन सभी कैटेगरीज में ये अवार्ड दिया जा सकता है। आपका पद्मा अवार्ड इंपॉर्टेंट है। तो पद्म विभूषण, जो इस कैटेगरी का हाईएस्ट अवार्ड पद्म विभूषण, ये बेसिकली एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल और distinguish, distinguish outstanding service provide करने के लिए इन कैटेगरी जो बताई मैंने उसमें दिया जाता है। Outstanding exceptional and distinguish service provide करने के लिए पद्म विभूषण। जो पद्मश्री होता है आपका पद्म भूषण, पद्म भूषण ये distinguish service of high order, distinguish service of high order के लिए पद्म भूषण। और थर्ड हमारा पद्मश्री, ये मिलता है distinguish service in any field, किसी भी क्षेत्र में डिस्टिंग्विश सर्विस के लिए। तो तीनों के यहां पे आप लिस्ट देख लीजिए। दूसरी बात, 2020 का जो 2020 का पद्म अवार्ड मिला उसमें सात, सेवन, सात तो मिलते हैं पद्म विभूषण, सात दिए गए पद्म विभूषण 2020 के आंकड़े में, 16 मिले पद्म भूषण, सात पद्म विभूषण, 16 पद्म भूषण और अठारह, एक सौ अठारह, एक सौ अठारह पद्मश्री, एक सौ अठारह पद्मश्री। तो याद रखिएगा सात तो पद्म विभूषण है, 16 पद्म भूषण है और 118 पद्मश्री। ये फिगर याद रखिए, सात, सोलह, एक सौ अठारह, तीन कैटेगरीज में अवार्ड दिया गया। और टोटल 33, 33 महिलाएं, 33 वुमेन को इस अवार्ड से नवाजा गया, 33 वुमेन को इस अवार्ड से नवाजा गया। 33 women were awarded this Padma award in the year 2020। साल के स्टार्टिंग में अवार्ड दिया था, अभी इस साल का भी अनाउंसमेंट होने वाला होगा कुछ दिनों में। तो पद्म विभूषण अवार्ड 2020, सात नाम बताया मैंने, पद्म विभूषण के सात लोगों को मिला। देखिए, पहला जॉर्ज फर्नांडिस, भारतीय जनता पार्टी के इंपॉर्टेंट, बहुत ही इन्होंने काम किया, पॉलिटिशियन, ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी थे जॉर्ज फर्नांडिस, इनको मिलता है। ये बेसिकली है, इनका ओरिजिन भारत है, इंडियन ओरिजिन है, लेकिन ये कहां के प्राइम मिनिस्टर हैं? मॉरिशियस। ये मॉरिशियस के फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं और अभी ये मॉरिशियस के प्राइम मिनिस्टर है, prime minister PM of Mauritius. Mauritius के प्राइम मिनिस्टर, पहले भूतपूर्व प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं ये जुगन्नाथ साहब, इनको पद्म भूषण मिला। Fourth M C Mary Kom, M C Mary Kom boxing की दुनिया में एक नाम कमाने वाली भारतीय महिला, इंपॉर्टेंट इनका रोल रहा है, चाहे कॉमनवेल्थ गेम्स हो चाहे ओलंपिक गेम्स हो, बॉक्सिंग की बात की जाती, इनको अवार्ड मिला। आपका छन्नूलाल मिश्रा, छन्नूलाल मिश्रा, इनको अवार्ड मिलता है आपका सिंगिंग के लिए, ठुमरी, ठुमरी सिंगिंग के लिए, ठुमरी जो कि सिंगिंग स्टाइल है उसमें, तो आर्ट के क्षेत्र में छन्नूलाल मिश्रा को ठुमरी सिंगिंग स्टाइल के लिए।
सुषमा स्वराज अरुण जेटली के साथ ये भी भारतीय जनता पार्टी की बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर थी, अभी ये भी नहीं रही, इनको भी अवार्ड दिया गया veteran political leader Sushma Swaraj को पद्म विभूषण। और last but not the least Shri Vishwajit Vishwajit Tirtha Swami ji, ये जो स्वामी जी हैं इनको भी आपका पद्म विभूषण अवार्ड 2020 से नवाजा गया। तो ये सात बड़ी हस्तियां, इनके नाम आप नोट करें, नाम को याद रखें, क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा वो नाम देके पूछेगा किसको पद्म विभूषण अवार्ड मिला है इन चारों में से। तो अगर पढ़ा हुआ है करंट में ऐसा क्वेश्चन कभी सही नहीं होता कि हम कंसेप्ट लगा लें, कंसेप्ट से काम नहीं होता, यहां पे तो मेमोराइज करना पड़ता है, उसको याद रखना पड़ता है। करंट में मेमोराइज और याद करना जितना स्ट्रांग होगा उतना आपके स्कोर वहां पे ज्यादा बढ़ेगा। तो सात नाम मैंने बता दिए आपको, इनको आप बाय हार्ट मेमोराइज रखिए, पूछ सकता है किसी भी एग्जाम में। अब चूंकि पेपर अगेन राजस्थान का है, पेपर आपका राजस्थान का है, तो राजस्थान की जिन हस्तियों को, राजस्थान की जिन हस्तियों को अवार्ड मिला, चाहे पद्म विभूषण हो, चाहे पद्म भूषण हो, चाहे पद्मश्री हो, उनका नाम तो याद रखना है। तो पांच हमारी हस्तियां, ये राजस्थान की पांच हस्तियां हैं जिनको पद्मश्री, जिनको पद्मश्री अवार्ड से नवाजा से नवाजा गया। पांच हस्तियां राजस्थान की। देखिए, पहला है आपका हिमंता राम बम्बू, हिमंता राम बम्बू। इन्होंने बेसिकली नागौर डिस्ट्रिक्ट में, नागौर डिस्ट्रिक्ट में जो डेजर्ट बैरन लैंड है वहां पे लाखों पौधे लगाए, लाखों पौधे लगाए इन्होंने। हिमंता राम बम्बू ने, इनका काम बहुत ही सराहनीय है। नागौर जैसे डिस्ट्रिक्ट में जहां पे कि जो बैरन लैंड है, डेजर्ट कंडीशंस है, वहां पे इन्होंने प्रोटेक्शन ऑफ the nature के लिए प्लांटेशन किया। हिमंता राम बम्बू सोशल वर्क के लिए पद्म श्री अवार्ड 2020 का नवाजा गया। सेकंड नाम सोशल वर्क के लिए अगेन राजस्थान से ये हैं उषा चौमार, उषा चौमार। इन्होंने पहले आपका मैनुअल स्कैवेंजिंग, पहले मैनुअल स्कैवेंजिंग की तरह काम किया था उन्होंने, बाद में इन्होंने सुलभ इंटरनेशनल शौचालय, सुलभ शौचालय, सुलभ इंटरनेशनल, उसकी ये प्रेसिडेंट बनी, उसकी ये प्रेसिडेंट बनी। तो ए स्टार्ट किया था अपना career as a manual scavenger और फाइनली ये सुलभ इंटरनेशनल की प्रेसिडेंट बनी उषा चौमार। इनको भी इन्वायरमेंटल सैनिटेशन के लिए, दलित लेडी है, इस अवार्ड से नवाजा गया सोशल वर्क कैटेगरी में। इनका काम भी सराहनीय है। थर्ड, आर्ट के क्षेत्र में उस्ताद अनवर खां मांगनियार, उस्ताद अनवर खां मांगनियार सिंगर, मांगनियार जो जानते हैं राजस्थान में, मांगनियार बेसिकली शैली, मांगनियार शैली, गीत की शैली, singing style, art and culture मैंने राजस्थान का पढ़ाया था, इस बारे में बात करी थी, मांगनियार शैली के बारे में बात की थी, बहुत ही फेमस स्टाइल है ये। और अभी आने वाले दिनों में आर्ट एंड कल्चर राजस्थान का जब लेक्चर लूंगा यूट्यूब पे, चाहे अनअकैडमी प्लस पे, अनअकैडमी पे क्लास पे, इस पे बहुत बात करूंगा, इस गीत शैलियों पे, सिंगिंग स्टाइल।
तो उस्ताद अनवर खां मांगनियार, इनको बेसिकली फॉक सिंगर है राजस्थान के, मारवाड़ रीजन में, जैसलमेर बाड़मेर में इनकी अपनी अलग पहचान है, इनको भी इस अवार्ड से नवाजा गया। मुन्ना मास्टर, मुन्ना मास्टर राजस्थान से, मुन्ना मास्टर यहां पे ये बेसिकली सिंगर हैं जिन्होंने रामकृष्ण, रामकृष्ण के भजन गाए हैं, रामकृष्ण के भजन गाए हैं मुन्ना मास्टर ने, राजस्थान के रहने वाले, इनको भी इस अवार्ड से नवाजा गया है मुन्ना मास्टर को। और देखिए आपका सुंडाराम वर्मा, सुंडाराम वर्मा, इन्होंने भी पचास हजार, पचास हजार ट्री शेखावाटी बेल्ट में, शेखावाटी एरिया में सुंडाराम वर्मा ने तकरीबन पचास हजार ट्रीज इस जगह पे ग्रो किए, कल्टीवेट किए। Fifty thousand trees in the Shekhawati belt, Sundaram Verma. तो पांच इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी राजस्थान की बाय हार्ट याद होना चाहिए। नंबर वन हिमंताराम भंभू पद्मश्री, दूसरा उषा चौमार पद्मश्री, तीसरा उस्ताद अनवर खां मांगनियार पद्मश्री, चौथा मुन्ना मास्टर राम कृष्ण भजन की जो उन्होंने गीत गाए इसके लिए, और पांचवा सुंडाराम वर्मा, इन्होंने बेसिकली शेखावाटी बेल्ट में पचास हजार से ज्यादा ट्री को कल्टीवेट किया, सुंडाराम वर्मा। तो ये पांच हस्तियां जिनको पद्मश्री अवार्ड दिया गया राजस्थान में, राजस्थान की कोई पर्सनैलिटी अवार्ड लेती है वो भी राष्ट्रीय स्तर का, तो वो हमेशा राजस्थान के किसी भी एग्जाम के लिए क्रिटिकल और इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसको आपको कंठस्थ याद रखना चाहिए, इस पे सवाल बनेगा, मैं लिख रहा हूं यहां पे, इट इज इंपॉर्टेंट, इस पर सवाल आपका बनेगा, पूछेगा, इनमें से कुछ भी पूछ सकता है। हिमंतराम भंभू का संबंध किस क्षेत्र से है? पद्मश्री अवार्ड मिला, सोशल वर्क, इन्होंने क्या नेचर इन्वायरमेंट के क्षेत्र में काम। उषा चौमार का संबंध किस क्षेत्र से है? स्कैवेंजिंग के क्षेत्र में काम किया, अभी एनवायरमेंटल सैनिटेशन सुलभ इंटरनेशनल की प्रेसिडेंट है। उस्ताद अनवर खां मांगनियार, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये सिंगिंग स्टाइल मांगनियार शैली बहुत इंपॉर्टेंट। मुन्ना मास्टर, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? अगेन सिंगिंग, पर यह है आपके भजन गायकी, रामकृष्ण के भजन। और पांचवा सुंडाराम वर्मा, इनका संबंध किस क्षेत्र है? सुंडा वर्मा, इन्होंने बेसिकली किया आपका प्लांटेशन, किस चीज का प्लांटेशन किया इन्होंने? पचास हजार ट्री, पचास हजार ट्री को कल्टीवेट करा शेखावाटी बेल्ट में। तो ये पांच इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी राजस्थान के हिसाब से इस पे क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए मैंने इसको यहां पे इंपॉर्टेंट मार्क कर दिया है। बाय हार्ट याद कर लीजिएगा, मेरा आपसे सब लोगों से निवेदन है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या डायरी कॉपी में नोट कर लीजिए। पीडीएफ में lets crack rajasthan exams पे एक दो दिनों में अपलोड कर दूंगा, जैसा कि मैंने कमिट किया है।
तो फ्रेंड्स, मेरा आप सबसे निवेदन है कि तैयारी को मजबूत रखिए। मैं चाहता हूं जो सपने जो सपने मोदी साहब ने जब चुनाव जीत के 2014 में आए थे, युवाओं के सामने सपना आया था कि अच्छी नौकरी लगेगी, रोजगार मिलेगा, तो अच्छे दिन वाले सपने जो उन्होंने दिखाए थे, मैं उम्मीद करता हूं कि आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप सबके जीवन में ये अच्छे दिन आए, आपको प्रॉपर आप जो चाहते हैं रोजगार, वो रोजगार मिले, चाहे वो ACF हो, चाहे RS हो, यूपीएससी की तैयारी करने वाले छात्र, एसएससी के वाले, रेलवे एनटीपीसी वाले, जिस नौकरी में आपको, कि भारत में इस समय नौकरी की बड़ी क्राइसिस है, और मैं चाहता हूं कि आप सबके अच्छे दिन आए, आपको मन मुताबिक सफलता मिले। लेकिन थंब रूल, फंडामेंटल प्रिंसिपल हमेशा वही रहता है, वो गुरुकुल में भी ये था, आज भी ये, ईमानदारी से मेहनत, ऑनेस्टली प्रिपेयर करना, इसको कभी मत भूलना। ऑनेस्टली प्रिपेयर करोगे तभी आपके जीवन में अच्छे दिन आएंगे। तो ये जो उन्होंने सपना दिखाया था, हो सकता है कि आपके दिन में साकार हो। ईमानदारी से मेहनत करते रहिए। Thank you very much, have a nice day. आप सबका इस मंच पर जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा कोड NAV10, कोड NAV10 use करेंगे तो Unacademy के प्लस कोर्स पे कोई भी एग्जाम लेंगे, यहां पे आपको डिस्काउंट तो मिलेगा मिलेगा, सारी फैकल्टीज मिल जाएंगी। हम Unacademy पे बिल्कुल ऑपरेट करते हैं नॉमिनल बेसिस पे, हमारा बिल्कुल टारगेट नहीं नॉमिनल बेसिस पे, फीस स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। तो यहां पे हमारा पर्पस है कि क्वालिटी एजुकेशन दी जाए आपको, सारा पीडीएफ, सारा वीडियो, सारे लेक्चर्स आप लोगों को यहां प्रोवाइड हो जाएंगे। तो आपका Unacademy के मंच पर जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, have a nice day.